Hi everyone, welcome to the channel. I am Simran Sahni and आज मैं आपको पढ़ाऊंगी फ्लेमिंगो बुक के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। देखो ये वो क्वेश्चन है जो तुम्हें अपने बोर्ड एग्जाम के क्वेश्चन पेपर में दिखने वाले हैं। आज नहीं, पिछले बहुत सालों से मैं जो क्वेश्चंस बता रही हूँ वो बोर्ड एग्जाम्स में आते हैं। अब इसे कुछ थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस कह सकते हो मेरा, या मेरा स्टडी करने का तरीका कह सकते हो। मैं हर साल बहुत तरीके से जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को पढ़ती हूँ, चैप्टर्स को पढ़ती हूँ और सोचती हूँ कि एज अ टीचर कौन सा क्वेश्चन है बढ़िया जिसे एग्जाम में इंक्लूड किया जाए। एंड thank God वही क्वेश्चंस आपके सीनियर्स को उनके पेपर में दिखते हैं और इस साल आपको भी जरूर दिखेंगे अपने बोर्ड एग्जाम की शीट के ऊपर, क्वेश्चन पेपर के ऊपर। तो तैयार हो जाओ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने के लिए मेरे साथ में मेरे चैनल पे Simran Sahni. तो भाई आप लोगों को एक बात और बताना चाहती हूँ before starting these most important question answer वाली सीरीज कि अगर आप मेरे भाई बहन हो तो प्लीज कभी भी सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन आंसर्स पे डिपेंड मत करना। देखो क्वेश्चन कितनी भी जल्दी हो रही हो ना, तुम्हें ऐसा हो कि भैया बहुत कम टाइम है पढ़ने का, तब भी सिर्फ क्वेश्चंस कभी मत पढ़ना। देखो आजकल यूट्यूब का जमाना है और वन शॉट लेक्चर्स आप बहुत आराम से पढ़ सकते हो। तो मैंने भी अपने चैनल पे आपके हर एक चैप्टर का, फ्लेमिंगो बुक का, विस्तास बुक का, फ्लेमिंगो की सारी पोएम्स का, सभी का वन शॉट लेक्चर बना दिया है। कम से कम समय के अंदर सारे चैप्टर्स पढ़ा दिए है। दो दो घंटे की वीडियो है और उस दो घंटे में आपके सारे चैप्टर कंप्लीट हो रहे हैं। तो before studying the question answer आपको फ्लेमिंगो का पूरा वन शॉट देखना है, जिसमें मैंने टू our के अंदर पूरी बुक पढ़ा रखी है। फिर आपको विस्तास का देखना है, वो तो टू our से भी शायद कम होगा, उसमें पूरी बुक है, पोएम तो सारी एक घंटे में कवर करा रखी है। तो पहले देखने हैं आपको वन शॉट लेक्चर्स, जिससे चैप्टर का बेस पता हो, चैप्टर का कोर पता हो, स्टोरीज अच्छे से दिमाग में बैठी हो, एंड then practice करने हैं क्वेश्चन। तो अगर पहले बुक पढ़नी है आपको, चैप्टर्स को समझना है, तो प्लीज जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मैंने वीडियो लिंक दे दिया, वहां से जाके पढ़ो। और यूट्यूब ने तो हमें इतना अच्छा फीचर भी दे रखा है, वन पॉइंट फाइव एक्स पे आप स्पीड कर लीजिए, मेरी आवाज़ आपको वन पॉइंट फाइव एक्स पे अच्छे से समझ में आ जाएगी। वैसे तो मैं थोड़ा तेज़ बोलती हूँ तो मेरी शायद तुम टू एक्स पे तो ना सुन पाओ, बट हाँ वन पॉइंट फाइव एक्स पे डेफिनेटली आप जो है वीडियोस को अच्छे से सुन सकते हो, समझ सकते हो चैप्टर्स को अगर आपके पास कम टाइम है तो, और उन्हें अपनी टिप्स पे कर सकते हो। जब चैप्टर टिप्स पे हो जाएंगे तो आती है क्वेश्चन आंसर्स की बारी, जो मैं आपको प्रैक्टिस कराने वाली हूँ आज अभी इसी वीडियो के अंदर। So let's start with the first chapter, जिसका नाम है द लास्ट लेसन। ये जो क्वेश्चन है ये बेस होते हैं, पता है आपको, ये वो क्वेश्चन है जहां पे बुक का कोई भी आप पार्ट खोल लोगे वहां से क्वेश्चन आपको इस सीरीज में दिख जाएगा। इन्हें मैं बेस क्वेश्चंस भी कहती हूँ, ये आपके चैप्टर का बेसिक क्लियर कर देंगे। एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आ जाए उस क्वेश्चन की लैंग्वेज डिफरेंट होगी, बट आंसर इन्हीं में से जा रहा होगा। एक एक कोने से उठा के क्वेश्चन हो चुके हैं प्रिपेयर आपके लिए। So let's start with the base questions. तो स्टार्ट करते हैं अपने पहले चैप्टर से, द लास्ट लेसन। और सबसे पहले लास्ट लेसन के जो दो मेन करेक्टर्स हैं उनका नाम मुझे बताओ, और जो लास्ट लेसन के राइटर हैं उनका नाम मुझे बताओ इन द कमेंट सेक्शन। कौन दो मेन करेक्टर है लास्ट लेसन के और उसका जो है राइटर कौन है, ठीक है। हर एक चैप्टर से पहले मैं एक क्वेश्चन पुट अप करूंगी जिसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में चाहिए। डन। तो स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है हमारा how is the title the last lesson appropriate. बहुत अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आएंगे, एवरीथिंग का आंसर आपको पता चल जाएगा, फॉर्मेशन आ जाएगा जब आप ये बेस क्वेश्चंस करोगे। तो पहला क्वेश्चन है, बताओ टाइटल अप्रोप्रिएट कैसा है। लास्ट लेसन टाइटल बिल्कुल अप्रोप्रिएट है भाई। भाई हो क्या रहा है चैप्टर में, आखिरी दिन है उनकी जो है फ्रेंच क्लास का। बच्चा स्कूल जाता है, उसको उसके टीचर बताते हैं, कौन सा बच्चा, फ्रांस बच्चा स्कूल जाता है, उसको उसके टीचर कहते हैं कि बेटा अब ये हमारा लास्ट लेसन है। और लास्ट लेसन क्यों है, इसमें आपको रीजन भी इंक्लूड करना पड़ेगा कि ये लास्ट लेसन उनका इसलिए है क्योंकि बर्लिन से ऑर्डर आया। बर्लिन क्या है, प्रुशिया में है बर्लिन, ठीक है, प्रुशिया वालों ने कब्जा कर लिया था ना इनके फ्रांस पे, कि बर्लिन से ऑर्डर आया है कि कल से जो है इनके स्कूल में, एल्सेस और लॉरेन के स्कूल में नहीं पढ़ाई जाएगी फ्रेंच, इसलिए जो है लास्ट लेसन बिल्कुल अप्रोप्रिएट टाइटल है। अब तो इनका नया जर्मन टीचर आएगा इन्हें जर्मन पढ़ाने। तो आज के दिन पे इनका आखिरी फ्रेंच का लेसन था, इसलिए चैप्टर को द लास्ट लेसन नाम देना सबसे बिल्कुल सही था। रीड कर लो इनको बस, ठीक है। बाकी ये सभी क्वेश्चन आंसर की स्लाइड्स मिल जाएंगे आपको मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे, वहां पे मैं इन सबको अपलोड कर दूंगी, तो वहां से जाकर रिवीजन अपना कर सकते हो, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, इसे नोट डाउन कर लो। सेकंड क्वेश्चन, तो the second question is why was little Franz scared to go to school that morning. तो भाई साहब फ्रांस को क्यों डर लग रहा था उस दिन स्कूल जाने में? तो फ्रांस को सिंपल सिंपल डर इसलिए लग रहा था स्कूल जाने में, सबसे पहले तो वो स्कूल के लिए लेट हो गया था, ठीक है। और सेकेंडली बात ये थी, मोर ओवर उसके जो टीचर थे एम हैमिल, उन्होंने उन्हें बोला था कि भैया वो पार्टिसिपल्स पे टेस्ट लेंगे पूरी क्लास का, और जो है हमारे फ्रांस बच्चे को तो जो है पार्टिसिपल्स का पहला वर्ड भी नहीं आता था, तो इसलिए भाई साहब को डर लग रहा था स्कूल जाने में, और सोचते हैं कि चलो भैया बंक मार लेता हूँ, बाहर तो अच्छा सुहाना मौसम हो रहा है, बढ़िया बढ़िया चिड़िया गा रही हैं, वहां देखो प्रूशियन सोल्जर ड्रिल कर रहे हैं, तो क्यों ना बंक मार लिया जाए, स्कूल ना जाया जाए। तो उसको डर क्यों लग रहा था आपको इंक्लूड करना होगा आंसर में। So you have to include कि एक तो वो लेट हो गया था, आपको नंबर कब मिलेंगे जब आपके आंसर में आपको दो कीवर्ड दिखेंगे आपके एग्जामिनर को, एक that he was late for school और दूसरा he had not prepared his participles, ठीक है। तो जो पार्टिसिपल्स प्रिपेयर नहीं करे थे सेकंड वो जरूर मेंशन कर देना, नंबर मिल जाएंगे अगर आपने ये मेंशन करा होगा। Let's move on towards our third question, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन देखते हैं अपना, हमारा थर्ड क्वेश्चन क्या है। हमारा थर्ड क्वेश्चन है what were the things that tempted या फिर अट्रैक्ट। टेम्प्ट मतलब होता है अट्रैक्ट कर लेना, ठीक है, उससे आप चा-, मतलब डिस्ट्रैक्शन होते हैं ना, जैसे डिस्ट्रैक्शन की तरफ तुम टेम्प्ट होते हो, तुम्हें लगाव होता है उनसे, तुम उनकी तरफ आकर्षित होते हो, टेम्प्टेड मतलब आकर्षित होना। तो भाई किस चीज़ की तरफ फ्रांस अटे-, जो है अट्रैक्ट हो गया था अपने स्कूल जाते हुए, तो मैंने आपको बता दिया है देयर वर थ्री थिंग्स इनकी तरफ फ्रांस अट्रैक्ट हुआ था। फर्स्ट था the bright and sunny weather, बहुत अच्छा सा सुहाना सा मौसम, परफेक्ट वन जिसमें बाहर रहना चाहिए, ऐसा मौसम कि भैया स्कूल क्यों जाएं, बाहर घूमो मजे करो, ऐसा मौसम था। The birds were chirping, birds चिड़िया चहचहा रही है, मजे कर रही है छोटी छोटी चिड़िया। And the Prussian soldiers were drilling in the open field, और प्रूशियन सोल्जर्स ड्रिल कर रहे थे ओपन फील्ड में at the back of sawmill. पता है आपको ऐसी ऐसी डिटेल दे रखी है चैप्टर में। सॉमिल क्या होती है, जहाँ पे लकड़ियाँ नहीं कटती हैं बहुत सारी, तो उस सॉमिल के पीछे एक ग्राउंड था, एक खेत था, उस खेत में प्रशियन सोल्जर जो है ड्रिल कर रहे हैं। अब उनको उनको देख के उसका मन करता है ना जाऊँ मैं स्कूल। ये भी एक तरीके की आपको हिडन मीनिंग दिखाया जा रहा है चैप्टर में। प्रशियन सोल्जर्स मतलब उनके जो है शहर तक, उनके गाँव तक, उनकी ज़मीन तक पहुँच चुके हैं। वही प्रशियन सोल्जर्स, अभी इस बच्चे को नहीं पता आज मेरे स्कूल में लास्ट लेसन है, बट वो प्रशियन सोल्जर्स देखो वहाँ पहुँच चुके हैं, उनके शहर पर प्रशियंस का कब्जा हो चुका है। अब कब्जा कर लिया तो फिर वो कहते हैं इनके, इनकी लैंग्वेज भी नहीं बोलने देंगे। तो आपको फर्स्ट लाइन और फर्स्ट फ्यू लाइन्स में पता चल चुका है कि फ्रांस की ये जो इनका शहर है ये कब्जे में आ चुका है दूसरे लोगों के। ठीक है, चलो चलो आगे हम पढ़ते हैं।
कर लेना।
Done, let's study the next question. Next question आता है हमारा, how did M Hamel concluded his class. तो ये तो वैसे आखिरी में पढ़ना चाहिए था, बट चलो मैंने अभी इंक्लूड कर दिया है। तो जैसे ही जो है चर्च की घड़ी में बारह बज जाते हैं और जो है प्रेयर होनी शुरू हो जाती है, तो एम हैमिल अपनी सीट पे खड़े होते हैं, बोलने की कुछ कोशिश करते हैं, बट वो चोक हो जाते हैं क्योंकि वो इतने इमोशनल थे, इतने दुखी थे उस समय कि बोल नहीं पाते। तो वो सिंपल अपने बोर्ड की तरफ मुड़ के उस पर क्या लिख देते हैं, विव ला फ्रो से, चौक से, जितना बड़ा बड़ा वो लिख सकते हैं उतना बड़ा बड़ा, और उसका मतलब, और एक जेस्टर करते हैं बिना कुछ बोले ऐसे करके विदाउट सेइंग कि भाई क्लास डिसमिस हो गया, अब आप जाइए। अब वीव ला फ्रॉसे का मतलब क्या होता है, वीव ला फ्रॉसे का मतलब जान लो भैया, कोई भी क्वेश्चन में पूछा जा सकता है इनडायरेक्टली डायरेक्टली। तो भाई उसका मतलब होता है लॉन्ग लिव फ्रांस। तो वो कहीं ना कहीं अपने बच्चों को और बाकी लोग जो आज उनकी क्लास में आए थे उन्हें मैसेज दे रहे थे कि दो तुम्हारे पे प्रशियंस ने कब्जा कर लिया है, बट अपनी भाषा को, अपनी पहचान को, अपने फ्रांस को खुद से कभी अलग मत होने देना, तब तक तुम फ्रीडम में ही रहोगे। डन। तो विद this ये आप रीड कर लीजिए। चलो हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। How did the teacher M Hamel address और behave with little Franz even if he was late? तो भाई साहब वो तो लेट गया था स्कूल, बट सर तब भी कैसे रिएक्ट करते हैं? तो भैया फ्रांस का जो है आपको पता है वो लेट गया था स्कूल, तो वैसे जैसे नोबिता के सर उसे डांटते हैं उसकी डांट पिटनी चाहिए थी, बट उस दिन क्या होता है सर कहते हैं अरे फ्रांस बेटा तुम इतनी लेट आए हो, अरे अच्छा हुआ आ गए हो, हम तो तुम्हारे बिना क्लास स्टार्ट करने वाले थे, चलो चलो अपनी सीट पर बैठो। तो फ्रांस सोचते भैया आज दिन कहाँ से चढ़ा है, सर को क्या हो गया, मेरी तो ये स्केल से पिटाई लगाते थे, आज मुझसे इतने अच्छे से बोल रहे हैं। बड़ा सरप्राइज होता है फ्रांस अपने सर की ऐसी जो है एक्सप्रेशन और ऐसा रिएक्शन देख के, तो चुपचाप जाके जो है सीट पे बैठ जाता है। तो जो है ये उनका डिफरेंट रिएक्शन था हमारे सर का, एम हैमिल का। तो to his surprise, his surprise किसका, फ्रांस का surprise. Little Franz notice that M Hamel did not scold him for being late. उन्होंने उसे डांटा नहीं लेट आने के लिए। When he saw little Franz, उन्होंने देखा कि जब लेट आया है फ्रांस क्लासरूम के अंदर, he told him very kindly, उसको बहुत काइंडली पोलाइटली बोला to go to his space quickly, उसकी अपनी जगह पर जाके जल्दी से बैठो। And also said that they were beginning without him, और कहते बेटा तुम्हारे बिना शुरू करने वाले थे। This was just opposite to the normal cranky behaviour of teacher M Hamel. अब ये आंसर आपका तब तक खत्म नहीं होगा जब तक आप ये नहीं बताओगे कि इस रिएक्शन में डिफरेंट क्या था। तो आपको मेंशन करना होगा that this was opposite to the usual M Hamel sir. Usually तो वो डांटते थे, भड़कते थे, आज उन्होंने कुछ नहीं कहा। ठीक है, so read it. Next question पे हम मूव करते हैं। डन। तो आप पॉज करके रीड कर लेना जहाँ पे आपको रीड करना लगा। ठीक है, Why did the school look like a Sunday morning? और बाकी मैं ये सब क्वेश्चन तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, पिन कमेंट में या फिर इंस्टाग्राम पे पोस्ट करती रहूँगी, तुम अभी समझो क्वेश्चन का, जानो किस टाइप के क्वेश्चन को आपको याद रखना है, इन सबको खुद से आंसर से बना के लिखना, ठीक है, खुद से बना के लिखना है इन सब क्वेश्चंस को पेपर के ऊपर, एंड हम टेस्ट करेंगे उसमें जो है मैं चेक करवा लूँगी आपकी कि ठीक है भैया ऐसे लिखना है, ऐसे लिखना है, डन। चलो भाई, why did the school look like a Sunday morning? अब स्कूल संडे मॉर्निंग की तरह क्यों लग रहा था? क्योंकि तुम्हें पता है कि उस दिन तो भैया लास्ट लेसन था तो सब बड़े इमोशनल थे। चलो पढ़ते हैं। The school look different that day, ठीक है, स्कूल बहुत डिफरेंट लग रहा था, क्या क्या चेंजेस थे? अब ये क्वेश्चन में पढ़ के क्लियर नहीं हो रहा है कि school look like Sunday morning में आपको बताना है कि क्या क्या चेंजेस थे स्कूल में जिसकी वजह से स्कूल संडे मॉर्निंग जैसा लग रहा था। तो पहला चेंज था that there was no sound of children, कोई बच्चों की आवाज़ें नहीं आ रही थी, और डेस्क एंड बेंचेस की डेस्क के खोलने की आवाज़ आ रही हो, बेंच पे बैठने की आवाज़ आ रही हो, nor of M Hamel's terrible ruler, ना ही एम हैमल के रूलर की जो स्केल पे वो बजाते रहते थे, डेस्क पे जो स्केल बजाते थे उसकी आवाज़ नहीं आ रही थी। Everything was calm and quiet like a Sunday morning, सब बिल्कुल शांत था संडे की मॉर्निंग की तरह, ठीक है।
आगे
पढ़ते हैं next question, why were some elderly persons या पीपल कहो occupying the back benches that day? तो भाई पुरानी पीछे वाली सीटों पे विलेजर्स जो है बूढ़े लोग आके क्यों बैठे हुए थे ये बताओ। तो पुरानी सीटों पे वो इसलिए आके बैठे हुए थे रिस्पेक्ट शो करने के लिए अपनी कंट्री को, अपनी लैंग्वेज को, और वो सॉरी फील कर रहे थे कि क्यों उन्होंने अपनी फ्रेंच लैंग्वेज सीखने को इतना ज़्यादा प्रोकास्टिनेट करा, पहले क्यों वो पढ़ने कभी स्कूल नहीं आए, उन्होंने महत्वता नहीं दी। और साथ ही के साथ में जो एम हैमल ने इतनी अच्छी सर्विस दी थी अपने देश को, अपने स्कूल को, चालीस सालों से वो लगातार उस स्कूल में पढ़ा रहे थे बच्चों को डेडिकेशन के साथ, तो उनको रिस्पेक्ट पे करने आए थे सभी के सभी विलेजर्स। ये एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है विलेजर्स वाला आपके बोर्ड्स के लिए। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं अब हम। अगला क्वेश्चन है what was the order from Berlin, ठीक है, and how did it affect the class. आपको बताना है बर्लिन से ऑर्डर क्या था और उससे उनकी क्लास में क्या क्या चेंजेस आए, ठीक है। तो order which was serve from Berlin was that, क्या ऑर्डर था? That no French language would be taught in the schools of Alsace and Lorraine district of France. तो फ्रांस के एल्सेस और लॉरेन डिस्ट्रिक्ट में फ्रेंच नहीं पढ़ाई जाएगी, ये आया था। Only German would be taught instead, German language पढ़ाई जाएगी। So M Hamel the French teacher was asked to vacate the place for a new German teacher. तो एम हैमल को बोला आप स्कूल छोड़ के जाओ, कल एक नया जर्मन टीचर आएगा। तभी उनकी जो बहन थी वो ऊपर उनकी पैकिंग भी कर रही थी, ऊपर से फ्रांस जब बैठा था क्लास में उसे ट्रंक में पैकिंग करने की भी आवाज़ आती है। ये भी नहीं कि तुम यहाँ रहो, जाओ भैया निकलो तुम यहाँ से, तुम जाओ, ठीक है। The order affected everyone badly, सब पे बहुत बुरा इफेक्ट पड़ा। रोज़ तो वो, अभी तो उनको अच्छे से उन बच्चों को फ्रेंच लिखनी भी नहीं आती थी, पहले तो वो रोज़ ऐसे ही प्रोक्रास्टिनेट करते रहते थे। आज उन्हें पता चलता कि भैया अब हम फ्रेंच मैन होके अपनी भाषा बोल नहीं पाएंगे, लिख नहीं पाएंगे, तो उनकी पहचान ही क्या रह जाएगी, तो इसलिए उन्हें बहुत दुख होता है। एवरीबडी वॉज वेरी सैड, तो आप ये मेंशन कर देना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं अब हम। अगला क्वेश्चन है How were the parents and M Hamel responsible for the children's neglect of the French language? तो पेरेंट्स और चिल्ड्रन की क्या गलती थी? तो एम हैमिल कहते हैं कि सिर्फ जब फ्रांस का टेस्ट होता है पार्टिसिपल पे, याद होगा तुम्हें, तो फ्रांस कुछ बोल नहीं पाता क्योंकि भाई साहब घर से तो पढ़ के गए नहीं थे, तो वो एम हैमिल जी बहुत जो है उसको बिल्कुल भी नहीं डांटते हैं, वो उसको उसकी जगह कुछ और कहते हैं। क्या कहते हैं ये बताना तुम्हें। तो भाई अगर तुमने चैप्टर पढ़ा है तो तुम्हें पता होगा, तभी तो कह रही हूँ पहले चैप्टर देखो फिर पढ़ो। तो एम हैमिल उसे कहते हैं फ्रांस को कि लिटिल फ्रांस सिर्फ तुम्हारी गलती नहीं है, तुम्हारे पेरेंट्स की गलती है कि उन्होंने कभी कहा नहीं कि बेटा घर बैठ के पढ़ ले, वो तुम्हें भेज देते हैं कि कभी फार्म पे जाके काम कर लो, कभी मिल पे जाके काम कर लो, जिससे तुम थोड़े बहुत पैसे कमा के घर में ले आओ। उन्हें वो थोड़े बहुत पैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लगते थे तुम्हारी पढ़ाई से। मैंने भी कभी-कभी ऐसा करा है, कभी मैं तुम्हें अपने गार्डन में भेज देता था पौधों को पानी देने, साथ में मैं भी जब मुझे फिशिंग ट्रिप पे जाना होता था बेफालतू में स्कूल की छुट्टी कर देता था। मेरी भी गलती है, मैंने भी काफ़ी बार टाला है आपको पढ़ाने को, और तुम्हारी भी गलती है कि तुमने भी अपनी पढ़ाई को सीरियसली नहीं लिया। तो ये गलतियों का ही आज जो है, अ, नतीजा है जो हम भुगत रहे हैं। अकेले बच्चे तुम्हारी गलती नहीं है, वो उसको ये समझाते हैं। ठीक है, चलो आगे पढ़ते हैं अपना next question. So next question है हमारा, why is the order from Berlin called a thunder clap by Franz? Thunder clap मतलब हाँ, बड़ा अचानक से शॉक लग जाना आपको। तो क्यों फ्रांस कहता है कि जो हमारे सर ने मुझे ऑर्डर दिया, अनाउंसमेंट की कि भाई लास्ट लेसन है, वो थंडर क्लैप उसके लिए क्यों था? तो the order from Berlin is called by Franz a thunder clap, या फिर the order from Berlin is called a thunder clap by Franz because it was a complete shock for him. Thunder clap मतलब शॉक है, ठीक है। He had never thought that he would be deprived of the right of learning his native language. क्या सोच सकता है कोई इंसान कि कभी कोई हमें आके बोले भाई तुम हिंदी नहीं बोलोगे, या जो भी मातृभाषा आपकी है जो आप बोलते हो, जो आपकी बोली है, कोई आपको आके बोले भाई ये तो नहीं बोलनी कुछ और बोलोगे, तो सोच ही नहीं सकता कोई इंसान ऐसे। He realized that he had so much more yet to learn and was going to lose the opportunity. ठीक है, तो उस दिन उसे रियलाइज होता है कि यार अभी तो मैंने कुछ भी नहीं सीखा था अपनी फ्रेंच लैंग्वेज का, अब तो मेरे से ये अपॉर्चुनिटी जो है वो छिन गई है। तो उस दिन उसे बहुत ज़्यादा परेशानी, बहुत ज़्यादा रिग्रेट, उसे पता है तब लगता है अरे मेरी हिस्ट्री की बुक कितनी प्यारी थी, अरे मेरी ग्रामर की बुक कितनी प्यारी थी, मेरी हिस्ट्री की बुक के जो वहाँ पे करेक्टर्स थे, जो हमारे टीचर्स फिलोसोफर्स थे, सब उसे अपने दोस्त जैसे लगने लगते हैं। अपना टीचर जो एम हैमिल थे, जो उसको पसंद नहीं थे इतने, वो उसको बहुत प्यारे लगने लगते हैं कि सब भूल जाता है वो कि हाँ वो डांटते थे, वो कभी गुस्सा हो जाते थे, वो कहते नहीं ये तो मेरे बिल्कुल बेस्ट फ्रेंड है, और बुरा लगता है उसे। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। सो ये आया है अब गाइज हमारा ट्वेल्थ क्वेश्चन। ठीक है, Why did M Hamel write long Vive la France on the black board? तो ये तो मैंने आपको पढ़ा ही दिया, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया।
गाइस अब
सेकंड चैप्टर पे आते हैं lost spring stories of stolen childhood, जिसमें मुकेश और साहिब से रिलेटेड क्वेश्चंस पढ़ेंगे। चलो, अगला चैप्टर पढ़ते हैं, उसके important question who is Mukesh what is his dream तो मुकेश कौन है? मुकेश एक बच्चा है जो ग्लास फैक्ट्री फिरोजाबाद में काम करता है बट वो बहुत डिफरेंट है वहाँ पे रहने वाले बाकी लोगों से, क्योंकि उसमें है ड्रीम करने की ताकत। वो जो है उसके मन में एक इच्छा है, उसके मन में एक सपना है कि भाई मेरे को जो है ग्लास फैक्ट्री में ज़िंदगी भर काम कर नहीं करते रहना है, मेरे को एक मोटर कार का मैकेनिक बनना है। एंड वो सब कुछ करने के लिए तैयार है, अपने ड्रीम को अकम्प्लिश करने के लिए, पैदल चलने के लिए भी तैयार है। और जो है he has उसको जो है बिल्कुल उसका मन में सेट है विजन। बाकी जो लोग हैं, जैसे आपने चैप्टर पढ़ा तो हमें पता चला वहाँ पे वो बहुत डरते हैं और उन्होंने अपना यहाँ ग्लास फैक्ट्री में काम करने को डेस्टिनी मान रखा, अपना कर्मा मान रखा है। बट जो ये मुकेश बच्चा है ये उनसे बिल्कुल अलग है। डन। चलो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। डिस्क्राइब द आयरनी, ये फेवरेट क्वेश्चन है भैया आपके लॉस्ट स्प्रिंग का बोर्ड एग्जामिनर्स का। Describe the irony in Sahib names. तो साहिब के नेम में आयरनी, आयरनी मतलब होता है कि भाई कुछ ऐसी चीज़ जो सोचा कुछ और हो कुछ और जाए टाइप। तो भाई उसका नाम में क्या एक अलग बात है। तो भाई उसका नाम है साहिब आलम। साहिब आलम मतलब होता है लॉर्ड ऑफ द यूनिवर्स. तो उसका नाम रिप्रेजेंट करता है कि भाई उसे दुनिया की सभी लग्जरीज मिलनी चाहिए, उसे राजा महाराजाओं की तरह रहना चाहिए। और दुनिया की सभी लग्जरीज मिलना तो दूर की बात, उस बच्चे के पास तो बेसिक नेसेसिटीज़ भी नहीं थी, उस पर तो पैर में पहनने के लिए चप्पल और जूते भी नहीं थे। वो पूरा दिन अपने कूड़े का थैला लेके जो है दिन भर सड़कों पे घूमता रहता था कि कहीं उसे कुछ जो है गार्बेज में कुछ सिक्का मिल जाए या कुछ नोट मिल जाए, और वो अपने पेरेंट्स की हेल्प कराता था उनकी लाइफ को जो है चलाने में, घर के खर्चे को चलाने में। ठीक है, तो यही था उसकी लाइफ का एक बहुत बड़ी आयरनी कि नाम जो है उसका वैसा उसका जीवन नहीं चल रहा था। ठीक है, चलो, why did Sahib's parent leave Dhaka and migrate to India? तो भाई उनके जो स्टॉर्म्स थे, उनके जो खेत थे वहाँ पे वो डिस्ट्रॉय हो गए थे, तो वो यहाँ पे आके सेटल हो गए थे। रीड कर लो आप लोग। ठीक है, अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है what does the title lost spring conveys. अब भैया इस चैप्टर का नाम लॉस्ट स्प्रिंग है। लॉस्ट स्प्रिंग का मतलब क्या हुआ, लॉस्ट चाइल्डहुड क्यों नहीं लिखा? तो पोएट ने एक, सॉरी जो ऑथर हैं अनीश अशोक, उन्होंने बहुत एक अच्छे तरीके से करा कि लॉस्ट चाइल्डहुड लोगों को समझना है। स्प्रिंग मतलब होता है, स्प्रिंग ऐसा सीजन होता है जब सब क्या होता है भैया, चिड़िया चहचहा रही है, फूल खिल गए, तो हमारी ह्यूमन लाइफ का सबसे एक सबसे सुंदर पीरियड होता है जहाँ हम खेले खेले रहते हैं, वो है चाइल्डहुड, मज़े ही मज़े। तो भाई ये वो बच्चे हैं जिनसे उनका वो स्प्रिंग का सीज़न, उनकी लाइफ की जो ह्यूमन लाइफ की स्प्रिंग का सीज़न यानी कि चाइल्डहुड, इन बच्चों से वो सीज़न ही इनका छिन चुका था। तभी इन्होंने स्प्रिंग देखा है ना आपने, सब कितना खुशनुमा सा माहौल होता है, तो वो चाइल्डहुड में ही हम वैसा फील कर पाते हैं। बाकी तो अब बर्डन ही पर होता रहता है पूरे लाइफ में, कभी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी, कभी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी, फिर ओल्ड एज, फिर बीमारी, फिर मर गए। तो childhood is the best stage of our life, और वही इन बच्चों का छिन गया है कि ये चाइल्ड लेबर बन जाते हैं और अपने माता पिता की इन्हें मदद करनी पड़ती है घर का खर्चा चलाने में। ठीक है, तो इसलिए उन्होंने इसका नाम रखा lost spring. Read this answer very carefully, important है। What does the writer means when she says Sahib is no longer his own master? इसका मतलब क्या है? उन्होंने बोला साहिब अपना मास्टर अब नहीं रहा। Most important question for your board exam. तो उनका यहाँ कहने का मतलब ये था कि साहिब जो है वो अपना मास्टर था। वो जब वो कूड़े का थैला लेके घूमता था, वो कूड़े का जो बैग था वो उसका अपना था, वो उसका खुद का था, वो उसका मास्टर था। बट अब वो बच्चा जो है वो एक चाइल्ड लेबर बन गया है, एक मिल्क बूथ के ऊपर जो है वहाँ पे जो है उसके पास अब क्या है, एक कनस्तर है जिसमें जो है मिल्क होता है, अब वो उसका नहीं है, वो उस शॉपकीपर का है। तो इसलिए आज जो है साहिब के आंखों में वो चमक नहीं है और अब वो अपना मास्टर नहीं रहा है। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन इसका, garbage to them is gold, why does the author say so about the rag pickers. वो रैग पिकर्स के लिए कहते हैं कि गार्बेज उनके लिए गोल्ड। अब भाई गार्बेज को आप सोना कैसे कह सकते हो?
उनके लिए कि सो
क्योंकि जो गार्बेज है वो सोने के बराबर इसलिए है क्योंकि जो है वो उनकी रोजी रोटी है। उस गार्बेज को बेच के वो अपने घर का खर्चा चलाते हैं, बच्चों को रोटी खिलाते हैं, सर पे छत लगाते हैं, चाहे वो टूटी हुई टीन की छत हो या पन्नी की बनाई हुई छत हो उनके झोपड़ियों की, बट स्टिल वो गार्बेज ही है जो आज उन्हें ज़िंदा रहने में मदद कर ली है। तो वो गार्बेज उन सीमापुरी के लोगों के लिए, उनके लिए गार्बेज किसी सोने से कम नहीं है। रीड दिस क्वेश्चन. अब आते हैं अपने नेक्स्ट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे। तो ना right now we are going in very जो है सिक्स सिक्स क्वेश्चन अब मैं आगे कराऊंगी आपको सभी के, और जो काफ़ी डिटेल्ड वाले हैं वो आप अलग अलग वीडियोस में देख लेना।
तो आप
ठीक है, नेक्स्ट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है हमारा deep water written by William Douglas. ठीक है, चलो पढ़ते हैं। First question, when did Douglas decide to learn swimming, what options were available to him, which one did he choose and why. तो बताओ भैया कब स्विमिंग करने को सोचा, क्या ऑप्शन थे और किसको चूज करते। तो भाई जब वो दस या ग्यारह साल के थे तब वो सोचते कि भैया मैं करूंगा स्विमिंग, क्योंकि जो है आ, उनका मन था। और सेकेंडली उनके पास दो ऑप्शन थे, या तो यहाँ के हमारे में जाए या फिर जो है वहाँ पे एक स्विमिंग सेंटर था वाई एम सी ए, वहाँ जाए।
एम सी ए
पूल को चूज़ करते हैं। और वो क्यों करते हैं, क्योंकि उनकी मम्मी ने उन्हें बताया था कि भाई यहाँ के हमारी रिवर बहुत ट्रेचरस, ट्रेचरस मतलब डेंजरस है, वहाँ बहुत लोग डूब के मर जाते हैं, तो बेटा वहाँ तो स्विमिंग करने की तुम्हें बिल्कुल परमिशन नहीं है। तो वो सोचते स्विमिंग सेंटर जाऊँगा, वो फ्लोटर्स वगैरह लगा के वहीं सीख लूँगा, वहाँ क्या बुरा हो जाएगा। तो भाई जो सोचते हैं ना कई बार वैसा होता नहीं है। तो भाई आपको पता ही है क्या होता है फिर उनके साथ में। ठीक है, तो चलो, अच्छा मैंने आपको लॉ स्प्रिंग का क्वेश्चन नहीं पूछा था कमेंट सेक्शन में, तो लॉ स्प्रिंग का क्वेश्चन आपका है, क्वेश्चन है कि ऑथर साहिब को बोलती है कि अगर मैं स्कूल बनवाऊंगी तो क्या तुम उस स्कूल में पढ़ने आओगे, और ये बात बोल के उन्हें मन से थोड़ा बुरा लगता है।
ये कि आप
वो बुरा क्यों लगा था ये बताना है तुम्हें इन द कमेंट सेक्शन. ठीक है, चलो डीप वाटर का नेक्स्ट क्वेश्चन कंटिन्यू करते हैं। How did William Douglas aversion to water, aversion मतलब डर, aversion is the synonym for डर, फियर। वो कब शुरू हुआ? तो जब गाइस वो छोटे बेबी थे ना, तब वो जो है अपने तीन या चार साल के थे। अब देखो क्लियर एज नहीं बताई उन्होंने, दस या ग्यारह और इसमें तीन या चार है। तो भाई साहब जो छोटे थे ना तो पापा के साथ चले गए, जैसे वो शिनचैन नहीं जाता बीच पे, ये भी चले गए भाई बीच पे अपने पापा के साथ सर्फिंग करने के लिए बोर्ड पे। और ये तीन चार साल का बच्चा सर्फिंग बोर्ड पे पापा के साथ सर्फिंग कर रहा है। अब क्या हुआ, वेव आई, लहर आई और इनको जो है नॉकडाउन कर दिया, नीचे गिर गई ये सर्फिंग बोर्ड से अपने, छोटा सा बेबी गिरा पड़ा है बीच पे। और इनके पापा उस समय बच्चे को चुप कराने की जगह अरे बेटा तू ठीक है, जोर जोर की हंसना शुरू कर देते हैं।
हंस रहे थे ठीक।
तो वहाँ से उनके मन में डर बन जाता है कि भाई पानी तो बहुत खतरनाक चीज़ है। ठीक है, चलो अब जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हम स्टार्ट करते हैं इसका। What is the misadventure that Douglas speaks about? क्या मिस एडवेंचर, मिस एडवेंचर क्या हुआ था उनकी लाइफ में? तो मिस एडवेंचर उनकी लाइफ में हुआ था जो है वाई एम सी ए पूल पे। जब वो वहाँ जाके थोड़ा कंफर्टेबल होते हैं तो एक दिन वो वहाँ पे जल्दी चले जाते हैं वाई एम सी ए पूल पे। सामने उनका स्विमिंग पूल होता है, आसपास में कोई बच्चा नहीं होता, अकेले थे। तो वो सोचते हैं अभी मैं अकेले स्विमिंग पूल में नहीं जाऊँगा, जब तीन चार लोग आ जाएंगे तब जाऊँगा। साइड में बैठे होते हैं। इतने में ही एक बुली आता है, बुली जैसे वो जियान है ना नोबिता को तंग करता है, वैसे ही एक बुली सा आता है, काफ़ी बॉडी बिल्डर टाइप का होता है। वो डगलस को उठाता है और उठा के पूल में फेंक देता है। और जैसे ही वो उसे पूल में फेंकता है, डगलस को स्विमिंग आती नहीं थी, वो उस पूल में डूबते हैं, डूबते डूबते मरते मरते बचते हैं। और वो है उनकी लाइफ का misadventure at Y M C A pool. ठीक है, बाकी तो पढ़ी रखा है तुमने पूरे चैप्टर में। चलो next question, I was frightened but not yet frightened out of my wits. मैं डरा हुआ था बट इतना डरा हुआ नहीं था कि मेरा दिमाग ही ना चले। Says Douglas, which qualities of the speaker highlighted here? क्या क्वालिटी, ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं भाई पेपर में अब की बार कि भाई वो डरे हुए थे बट डरे हुए में दिमाग चल रहा था, ये क्या क्वालिटी उनकी रिप्रेजेंट कर रही है। तो डगलस डरे हुए थे जब वो पूल में गिर रहे थे, जब वो पूल में डूब रहे थे, बट फिर भी उन्होंने अपने डर को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया। देखो उन्होंने अपनी एक स्ट्रेटजी बनाई थी कि वो जो है कूद कर ऊपर आएंगे। ठीक है, तो he had remarkable self control. इससे क्या दिख रहा है, उनमें सेल्फ कंट्रोल है, वो अपने दिमाग को चला पाए उस समय में। He used his mind even in the crisis. उन्होंने अपने माइंड को क्राइसिस, मुसीबत के समय में भी उन्होंने अपने माइंड को यूज़ करा एंड एक स्ट्रेटजी बनाई जिससे वो उनको जो है डूबने से बचा सकती थी। ठीक है, now last question पढ़ते हैं अपना आज का। How did Douglas struggle before hitting the bottom for the pool? ठीक है, तो क्या क्या स्ट्रगल उन्होंने करे थे आपको याद रखना है। ये मैं रीड नहीं कर रही हूँ, ये, ये आएगा एग्जाम में। ये दो तीन अटेम्प्ट थे ना उनके कि मुझे पीला पीला पानी दिख रहा था, मैं ऊपर आने की कोशिश कर रहा था, पैर मेरे जाम हो गए थे, मैं दोबारा गिरा, दिल की धड़कनें सुनाई दे रही थी, ऐसा लग रहा था मरने वाला हूँ, चिल्ला रहा था, चीख नहीं पा रहा था जैसे सपनों में होता है, मम्मी को आवाज़ लगा रहा था, नहीं आवाज़ लगाई जा रही थी, एक बार पानी से ऊपर आता हूँ, दोबारा जाता हूँ, दूसरी बार आता हूँ, दोबारा जाता हूँ, तीसरी बार आता हूँ, तो तीसरे चक्कर पर बेहोश हो गई, ऐसे मरने मरने वाला होता हूँ, तब मुझे कोई बाहर निकाल देता है। ये पूरी स्टोरी तुम्हें इंग्लिश में आंसर फॉर्मेशन में आनी चाहिए, यहाँ से आएगा क्वेश्चन, तो ये शॉर्ट में गिवन है, इसको ज़रूर रीड कर लेना। ठीक है, अगला question, how did Douglas initially feel when he went to the Y M C A pool? ठीक है, what made him feel comfortable? तो सबसे पहले जब वो जाते हैं तो हल्का सा उन्हें बचपन का डर याद आता है, कैलिफोर्निया बीच वाला, बट धीरे धीरे वो कंफर्टेबल होते हैं क्योंकि वो इधर उधर के बच्चों को देखकर एपिंग करते हैं, एपिंग मतलब कॉपी करते हैं उनको, और जब थोड़ा कंफर्टेबल होते हैं तभी क्या हो जाता है भाई साहब, तभी उनके साथ मिस एडवेंचर हो जाता है। ठीक है, तो अभी नेक्स्ट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ते हैं। डन। ओके, तो आप पढ़ते हैं the rat trap by Selma Lagerlof के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, अब विलियम डगलस का आपको मुझे बताना है, क्वेश्चन ये है कि लास्ट में वो कौन सी लेक पे गए थे जब उन्होंने फाइनली अपने जो है फियर को ओवरकम कर लिया, तो उस लेक का नाम क्या था जब उसमें वो आखिरी में जाके स्विम करते हैं। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है अब याद है ना ये चैप्टर रैट ट्रैप वाला, पेडलर घूमता है अपनी फिलोसफी में कि पूरी दुनिया है एक चूहे का पिंजरा। जैसे चूहा जो है रोटी के लिए भागता है, हम भी रोटी कपड़ा मकान पैसा गाड़ी बंगलों के लिए भागते हैं। चलो, why did the peddler derive pleasure from his idea of the world as a rat trap? तो भैया वो क्यों ऐसे करता है कि भाई उसे बहुत अच्छा लगता है ये सब सोच के कि पूरी दुनिया रैट ट्रैप है। तो इस क्वेश्चन में पहले तुम्हें बताना होगा कि भाई उसने ऐसा सोचा है। The peddler developed an idea that world is a rat trap. उसने ये आइडिया बनाया कि पूरा वर्ल्ड रैट ट्रैप है, ये हमें फूड शेल्टर क्लोथिंग ये सब प्रोवाइड करता है। जैसे ही कोई इसमें जाता है फंसता है तो उसको जो है अपने में बिल्कुल पकड़ लेता है, जकड़ लेता है ये पूरी दुनिया हमारे को, जैसे चूहे को पकड़ लेता है चूहे का पिंजरा। तो ये वो इसलिए सोचता था क्योंकि वो अपनी लाइफ में बहुत अकेला था, अकेला सड़कों पे घूमता रहता था, ना कोई घर है ना वाइफ है ना बच्चे हैं, तो कोई ऐसी वो भटकता रहता था। जब वो भटकता रहता था तो तब ये सब चीज़ें सोच के उसको कहीं थोड़ा बहुत सेटिस्फेक्शन मिलता था।
ठीक है।
Why was the peddler surprised when he was offered shelter by crofter? वो क्यों सरप्राइज होता है भाई, तुम्हें तो पता है ना क्रॉफ्टर ने शेल्टर सरप्राइज क्यों होता है। Normally the peddler was not given shelter, कोई उसे शेल्टर नहीं देता था। The peddler was surprised when he knocked at the door of the cottage and received warm welcome there. तो क्या हुआ भैया, आज जब वो वहाँ गया तो उसको किसी ने जो है मना नहीं करा, वार्म welcome मिला उसको। मोर ओवर उसको वहाँ पे एक अच्छी हॉस्पिटैलिटी मिली, उन्होंने उसे पॉरेज भी खिलाए, उसके साथ पत्ते भी खेले, ताश भी खेली उसके साथ में, और साथ ही के साथ उसको जो है टबाको का रोल में से कट करके सिगरेट पीने को भी दी। तो इसलिए उसको काफ़ी अच्छा ट्रीटमेंट मिला था, इसलिए वो बहुत ज़्यादा सरप्राइज था भाई साहब ये क्या हो गया। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम। ओके, अगला क्वेश्चन है what do we learn about the crofter's nature from the story rat trap. तो क्रॉफ्टर के नेचर से आपको क्या पता चलता है? तो क्रॉफ्टर वो है जिसने एक अनजान व्यक्ति को अपने घर पे रुकाया, उसे खाना खिलाया, उसको बहुत अच्छे से एंटरटेन करा, मेहमान नवाजी करी उसकी। तो हम ये स-, समझ में आता है कि वो एक बहुत फ्रेंडली इंसान है और वो काफ़ी अकेला भी है। फ्रेंडली होने के साथ साथ ना वो बहुत अकेला था, ना उसकी वाइफ थी ना उसके बच्चे थे, अकेले पर से वो इतना परेशान था कि आज उसने एक अनजान व्यक्ति को भी अपने घर पर बिठा के जो इतना कुछ अच्छे तरीके से खिलाया पिलाया और अपने सीक्रेट्स भी बता दिए थे। तो काफ़ी अकेला था। कहीं ना कहीं जो ये चैप्टर है इसकी थीम लोनलीनेस की तरफ है। रैट ट्रैप सेलर अकेला फिरता रहता था, एडला एडला के पापा अकेले थे, उनके भी जो है दोनों जो है फादर डॉटर घर पे अकेले थे, मम्मी उनकी नहीं रही थी एडला की, भाई पढ़ पढ़ने गए हुए थे, वो भी क्रिसमस पे अकेले थे, ये भी अकेला था, क्रॉफ्टर भाई साहब भी अकेले थे। ठीक है, चलो अगला question, what were the peddler's feeling as he drove over the iron master house? क्या फीलिंग थी भाई? डर लग रहा था उसे कि भाई मैं फंसने वाला हूँ अब रैट ट्रैप में। जब एडला को तो हाँ कर देता है कि भाई मैं चलता हूँ तुम्हारे यहाँ पे क्रिसमस के लिए, मैं जैसे ही वहाँ जा रहा था तो ऐसा होता है ना कुछ भी बुरा होने वाला होता है तो उससे पहले मन एकदम से मन को अंदेशा होने लगता है। तो उसको ईविल फॉरबिडिंग्स हो रही थी कि भाई मैं तो लायन के डेन में एंटर कर रहा हूँ, कुछ तो गड़बड़ अब होने वाली है। ठीक है, अगला question, question, why did the peddler not reveal his true identity?
Next
क्यों वो जो है फर्स्ट टाइम में जब आयरन मास्टर उसको कहता है कि तुम निल्स ओलफ मेरे दोस्त हो आर्मी वाले, क्यों वो पहली बारी में नहीं कहता नहीं भाई साहब मैं आपका दोस्त नहीं हूँ, क्यों तब नहीं बताता, तब क्यों झूठ बोलता है? तो उसका रीज़न ये था कि उसे लगता है अरे भाई इतना अमीर आदमी है, इतना बड़ा साहब है कि क्या पता मुझे कुछ पैसे दे देगा ये, तो ये उस लालच में मना नहीं करता है, ठीक है। Next question, what did Edla notice about the stranger? Edla ने क्या नोटिस करा था स्ट्रेंजर के लिए? जैसे ही एडला उसको देखती है वो समझ जाती है कि इन्होंने कोई क्राइम करा या तो जेल से भाग के आए हैं या कुछ चोरी वोरी करके आए हैं, तभी ये हमारे साथ हमारे घर जाने में डर रहे हैं। तो वो बच्ची ये समझ चुकी थी, ठीक है, याद रखना, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन, लास्ट टू क्वेश्चन है इस चैप्टर के। Why did Edla plead with her father not to send the vagabond away? तो वो क्यों करती है अपने पापा को प्लीज़ कि आप इसको घ-, अपने जो है घर से मत भगाओ, इसको हम क्रिसमस पे अपने साथ रुकवाएंगे। What was the reason? क्यों भैया जो ना जान ना पहचान भैया क्रिसमस हमारे साथ रहो, क्यों कहती है? Because एडला दिल से बहुत एक अच्छी लड़की थी, काइंड थी, कंसिडरेट थी। उसे लगा कि एक तो वो अकेलेपन में से भी जो है जूझ रहे थे वो लोग, एक तो उसे लगा कि भाई जिस आदमी को हम बहुत मिन्नतें करके अपने घर लाए हैं, हमारे घर चलो हमारे घर चलो, तो क्यों उसको जो है क्रिसमस का तो मतलब ही होता है लोगों की हेल्प करना, लोगों के साथ खुशियाँ बांटना, तो क्यों मैं उसको जो है अपने घर से क्रिसमस के दिन पे भगा दूं। तो इसलिए वो अपने पापा को कहती है और वो सिंपथाइज करती है उसके साथ में, पेडलर के साथ में, कि ये बेचारे का ना घर है, पूरे पूरे साल ये सड़कों पे भटकता रहता है, ना रात को खाना खाने के लिए छत है इसके सर पे, ना कोई फैमिली है जो इसे अच्छा खाना बना के खिलाए, तो लाइफ का एक दिन ही सही ये खुश हो जाए और इसको मैं कैप्टन की तरह ही ट्रीट करूँगी। तो इसलिए वो एक काफ़ी काइंड लड़की थी, तभी एक काइंड इंसान ही ये सब जो है सोच सकता है, ठीक है। तो इसलिए वो अपने फादर को मना लेती है, because Christmas का तो मतलब ही होता है खुशियाँ बांटना और एक दूसरे की मदद करना। नाउ जो है हमारा last question, what was the content of the letter written to the Adler by the peddler? तो क्या लेटर था और क्या था उसके साथ में? तो पेडलर जाते जाते एक बहुत अच्छा काम करके जाता है हमारा रैट ट्रैप सेलर, वो अपने पीछे छोड़ के जाता है एक पैकेट एडला के लिए, और उस पैकेट में था एक छोटा सा गिफ्ट, और उस गिफ्ट के साथ में था एक लेटर। लेटर में वो एडला को thank you करता है कि thank you एडला, तुमने मुझे इस दुनिया के जाल में बचने से फंसा लिया, मैंने भी क्रॉफ्टर के पैसे चोरी करके मैं भी टेम्प्ट हो गया था, जैसे चूहा रोटी के पीछे फंस जाता है पिंजरे में, मैं भी पैसे को देखकर पिंजरे में फंस गया था, बट तुमने मुझे कैप्टन की तरह ट्रीट करा तो मैं भी कैप्टन की तरह ही ट्रीट करूंगा, ये रखो वो पैसे जो है, अ, जो मैंने वहाँ से चुराए थे। और वो लास्ट में साइन करता है निल्स ओलफ से। निल्स ओलफ कौन है? वही कैप्टन जिसको समझ के अंकल अपने घर में लाए थे उसको। और साथ ही के साथ में वो एक छोटा सा लोहे के तारों से बना हुआ इतना सा रैट ट्रैप भी छोड़ के जाता है एडला के लिए एज अ गिफ्ट। चलो गाइस, अब जो, जो क्वेश्चन मैंने थोड़े लीव करे हैं ना, वो मैं तुम्हें इस बेस क्वेश्चन में तो वन शॉट में द मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले हैं, एक सीरीज अलग भी आएगी रिवीजन वाली हमारी, उसमें कवर कराने वाली हूँ, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं अब हम अपना जो है हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट हो चुका है इंडिगो, ठीक है। अब इस पेडलर वाले जो हमारा चैप्टर था इसका क्वेश्चन ये कि सिंपल, मैंने थोड़ा बहुत बताया भी था, तुम डिटेल में बताओ कि जब जो है हमारा पेडलर क्रॉफ्टर के घर पे जाता है तो क्रॉफ्टर उसको कैसे ट्रीट करता है, तुम्हें बताना है, क्या खिलाता है, क्या पिलाता है और क्या क्या बातें सुनाता है, ये बताओ। डन। चलो अगला चैप्टर पढ़ते हैं Indigo, written by Louis Fischer. तो इंडिगो का पहला क्वेश्चन है how did Rajkumar Shukla establish that he was resolute. तो राजकुमार शुक्ला कौन थे? राजकुमार शुक्ला एक पीजेंट थे जो महात्मा गांधी जी के पास जाते हैं और उनसे प्लीज़ करते हैं कि प्लीज़ आप हमारे साथ चंपारण चलो, हमारे साथ हो रही है नाइंसाफ़ी। और साथ ही के साथ में वो रेजोल्यूट मतलब अडिग थे, जो कर, करना है वो करना है। वो इसलिए थे क्योंकि गांधी जी ने कहा कि मेरे पास टाइम नहीं है, मेरे पास अभी समय नहीं है, तो वो एक एक जगह जहाँ जहाँ गांधी जी गए उनका उन्होंने पीछा करा, हरदम उनके साथ रहे। तो फाइनली गांधी जी को उनकी बात माननी पड़ती और उन्हें टाइम देते कि आके इस डेट पर मेरे से कलकत्ता में मिल लेना। तो please read this question, important है। रेजोल्यूट राजकुमार शुक्ला लिख के ले लो, पेपर में कहीं ना कहीं तो इस पर क्वेश्चन जरूर आता है, ठीक है।
Next, how
Question, what was the attitude of the average Indian in smaller localities towards the advocate of home rule? Normal Indians की ब्रिटिशर्स के रूल में जो लोग जो है ब्रिटिशर्स को भगाना चाहते थे हमारी कंट्री में से, जो कहते थे कि सेल्फ हमारे इंडिया की सरकार होनी चाहिए, ब्रिटिशर्स भारत छोड़ो, उन लोगों को नॉर्मल इंडियंस उस समय पे कैसे ट्रीट करते थे ये बताना है आपको। तो गांधी जी बताते हैं कि नॉर्मल इंडियंस कभी भी अपने घर में नहीं रुकाएंगे, हमारे जैसे लोगों को, हम फ्रीडम फाइटर्स को हमारा साथ नहीं देते थे क्योंकि उन्हें डर लगता था कि हमारे साथ रहेंगे तो कहीं ब्रिटिशर्स उनको भी उठा के जेल में डाल दे, उनको भी मारे। बट ऐसा नहीं करते हैं। एक प्रोफेसर जो है वहाँ पे गांधी जी को अपने घर पे रखते हैं, तो इसलिए वो बताते हैं। उन प्रोफेसर का नाम था प्रोफेसर मलकानी, मुजफ्फरपुर के थे, वो उनके घर रहते हैं। और वो बहुत बड़ी बात थी उस समय पे कि एडवोकेट ऑफ होम रूल को, एक फ्रीडम फाइटर को अपने घर पे उन्होंने रुकाया। उस ज़माने में लोग डरा करते थे ब्रिटिशर्स से, तो वो फ्रीडम फाइटर्स को अपने घर में भी नहीं रुकवाते थे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
India
इंडिगो चैप्टर का मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिसमें से इंडिगो बनता है पूरा चैप्टर आपका। Why did the, what did the landlords do when they know that Germany had developed synthetic indigo? तो तुम्हें याद होगा इंडिगो चैप्टर में क्या हुआ है कि भाई इंडिगो जो है क्या था, शेयर क्रॉपर पैटर्न पे चलता था कि एक फार्मर है उसके खेत पे उसे कुछ परसेंट लैंड पे इंडिगो उगानी होती थी और उस इंडिगो को दे देना होता था लैंडलॉर्ड्स को जिनके खेत पे वो काम कर रहे हैं एज अ रेंट, ठीक है। अब क्या होता है दैट जो है ये लैंडलॉर्ड्स, जो बड़े बड़े लैंडलॉर्ड्स थे, ब्रिटिशर्स ज़मींदार थे, उनको पता चलता है कि जर्मनी ने बना लिया सिंथेटिक इंडिगो और फिर जो है नेचुरल इंडिगो प्रॉफिटेबल ही नहीं थी, जब फैक्ट्री में बनेगी इतने सस्ते में तो नेचुरल इतनी मुश्किल से खेतों में उगाई हुई खरीदेगा ही नहीं, उसकी तो बहुत पैसे होंगे। तो इसलिए अब उनको उस इंडिगो की ज़रूरत नहीं थी जो उनको रेंट के रूप में मिल रही थी। तो इसलिए उन्होंने क्या करा कि जो कॉन्ट्रैक्ट था फार्मर्स को जाके बोला, शेयर क्रॉपर्स को जाके बोला इस कॉन्ट्रैक्ट को हम ख़त्म कर देंगे, तुम्हें आज के बाद इंडिगो नहीं उगानी होगी, बट उस कॉन्ट्रैक्ट को ख़त्म करने के लिए हमें पैसे दो। तो इतने चालू थे ये, इन्हें कॉन्ट्रैक्ट तो खुद भी ख़त्म करना था। अब ये इंडिगो वाली रेंट का क्या करते जब इंडिगो की डिमांड ही नहीं बचनी थी, तो ये क्या करते हैं कि भैया कल को तो इंडिगो को अपने आप ही इन फार्मर्स को मना करने पड़ेगा, मत उगाओ, क्यों ना इनसे कॉन्ट्रैक्ट कर, का, खारिज करवाने का, कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कराने का भी पैसा लूट लेते हैं। तो ये पैसा लूटते हैं उनसे कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कराने का। कुछ फार्मर्स तो अपनी मर्जी से कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करने का पैसा दे देते हैं, कुछ जो नहीं चाहते थे उनसे ज़बरदस्ती पिटवा के करवाते हैं ये। तो शेयर क्रॉपर्स इतने गरीब से गाइस उस समय पे शेयर क्रॉपर्स, इनसे भी ये बड़े बड़े ज़मींदार पैसा लूटते हैं कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करवाने का, जो इन्होंने खुद ही कुछ दिनों बाद करना था, ठीक है। What did the peasants pay to the British landlord at rent? तो ये मैं आपको बता चुकी हूँ, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इसको ज़रूर रीड करो। तो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड और जो है हमारे इंडिया के फार्मर्स के बीच में कॉन्ट्रैक्ट था, ज़मीनें होती थी ब्रिटिश लैंडलॉर्ड की, उस ज़मीन पे काम करते थे फार्मर्स, और काम करने के जो है बदले वो उनको पंद्रह परसेंट हिस्से में इंडिगो उगा के देते थे एज रेंट। पूरे पंद्रह परसेंट इंडिगो जो उगती थी वो रेंट के रूप में जाती थी, और ये बेच कर इंडिगो को बहुत पैसा कमाते थे ब्रिटिश लैंडलॉर्ड। इंडिगो उगाना मुश्किल भी बहुत होता था, बट अब जब इंडिगो सिंथेटिक बनी तो इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट लेके उनसे पैसे लूटे और ज़्यादा, ठीक है। चलो, why did Gandhi ji meet secretary of the British Landlords Association, how was he treated by? तो गांधी जी वहाँ जाते हैं और secretary of the British Landlord Association जाते हैं इन्फॉर्मेशन लेने के लिए कि भाई क्या हो रहा है, पता तो चले मांजरा क्या है। बट वो उन्हें कहते हैं कि हम बाहर वाले को कुछ नहीं बताएंगे। कि गांधी जी को वो कहते हैं कि तुम तो यहाँ के हो ही नहीं, तुम तो चंपारण के हो ही नहीं, तो तुम्हें हम क्यों बताएं। तो गांधी जी उन्हें कहते हैं कि मैं कोई बाहर वाला नहीं हूँ, ये मेरी कंट्री है इंडिया, और मैं यहाँ अपने लोगों की मदद करने आया हूँ, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला question, why did Gandhi ji feel, important है, that taking the Champaran case to the court was useless. वो उनको कहते हैं जो उनके लॉयर्स थे कि भाई ये कोर्ट में ले जाने के कोई फ़ायदा ही नहीं है, इस केस को कोई नतीजा नहीं निकलेगा। क्यों कहते हैं वो ऐसे? इसलिए कहते हैं क्योंकि उन्हें पता चला था दैट जितने भी चंपारण के फार्मर्स थे वो फियर स्ट्रिकन थे, उन्हें बहुत ब्रिटिशर्स से डर लगता था। तो इसलिए जब तक उनके मन से वो डर नहीं निकाला जाएगा ब्रिटिशर लैंडलॉर्ड्स के खिलाफ, तब तक वो जीत हासिल नहीं कर सकते। वो कहते हैं पहले डर निकालना पड़ेगा तब हासिल होगी हमारे को असली जीत, ठीक है। How did Champaran peasant react when they came to know that a Mahatma came to help them? Peasants ने, फार्मर्स ने कैसे रिएक्ट करा जब उन्हें पता चला भाई उनकी मदद करने कोई आया है? तो भैया वो बहुत खुश होने लगा, अरे भाई कोई हमारी मदद करने के लिए आया। और जब गांधी जी को कोर्ट लेके जाया गया, कचहरी लेके जाया गया, तो वो सारे के सारे, कोई जो है बुलक कार्ट पे बैठ के आ रहा है, कोई पैदल चल के आ रहा है, भर जाते हैं कचहरी के बाहर आके बिल्कुल जाम लगा देते हैं। इतने सारे लोग होते हैं कि ब्रिटिशर्स वो इंडियंस की यूनिटी को देखकर डर जाते हैं। और गांधी जी को जो है, जो उस दिन सजा भी नहीं सुनाई जाती है, और थोड़े समय बाद कहते हैं कि ये केस को हम एंड कर रहे हैं, ये तो केस ही एंड हो जाता है, ठीक है। तो when the Champaran peasant came to know that Mahatma had came to help them, they, और वो कुछ ट्रबल में है, तो वो थाउजेंड्स ऑफ जो है सारे के सारे जो पीजेंट्स थे वो मोतीहरी में जाके एक डेमॉन्स्ट्रेशन करते हैं, कोर्ट हाउस के बाहर जाके खड़े हो जाते हैं, और उससे ब्रिटिशर्स डर जाते हैं और उन्हें हेल्पलेस फील होता है कि भाई इतने सारे फार्मर्स इकट्ठे होके आ गए, अब हम क्या करें। और यही तो गांधी जी चाहते थे कि यूनिटी होगी तो हम जीतेंगे। और यूनिटी में वो कब आए, अब उन्हें डर नहीं लग रहा था कि हम कोर्ट के बाहर जाके खड़े हो रहे हैं, वो सब इकट्ठे होके आते हैं तो उनके मन का डर अब निकल रहा था, ठीक है। अब ये नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, Civil disobedience movement won for the first time in India. एक ऐसा कुछ इंसिडेंट होता है आपके चैप्टर में जब गांधी जी कहते हैं दैट हम जो है जीत ही चुके हैं, सिविल डिसोबीडियंस की पहली बार जीत हो गई है हमारी कंट्री में। कब कहते हैं गांधी जी ऐसे? तो गांधी जी ऐसे तब कहते हैं जब उनके कोर्ट में जो उनके ऊपर केस चल रहा होता है उसका वो जवाब कौन दे, जज क्या बताते हैं? जज कहते हैं कि भैया अभी मैं फैसला नहीं सुना रहा हूँ, फैसला मैं काफ़ी दिनों बाद सुनाऊंगा, और तब तक के लिए गांधी जी फ्री में बिल्कुल लिबर्टी पे अपनी आराम से वो जो है यहाँ पे रह सकते हैं चंपारण में, और जो करना चाहे वो कर सकते हैं। और ये थी जीत पहली बार हम इंडियंस की चंपारण के अंदर। क्यों? क्योंकि गाइस उससे पहले क्या होता था, गांधी जी ने क्या करा, गांधी जी ने ब्रिटिशर्स की बात नहीं मानी, उन्होंने बोला चंपारण छोड़ के गांधी जी कह रहे मैं नहीं जाऊंगा, तो इन्होंने देनी थी गांधी जी को सज़ा। बट सज़ा देने वाले दिन जब बाहर इतने सारे फार्मर्स खड़े थे, उन फार्मर्स का सपोर्ट देख के ये ब्रिटिशर्स डर गए और उन्होंने गांधी जी को सज़ा नहीं दी। तो सिविल डिसोबीडियंस मतलब क्या हुआ कि गवर्नमेंट डिसोबीडियंस, डिसोबीडियंस मतलब ओबीडियंस मतलब होता है बात मानना, डिसोबीडियंस मतलब बात नहीं मानी हमने ब्रिटिशर्स की, तब भी हम जीत गए, हमें इन्होंने सज़ा नहीं दी, गांधी जी को नहीं दी। क्यों? क्योंकि ये हमारी यूनिटी से, फार्मर्स की यूनिटी से डर गए थे। तो इसलिए जो है आ, हम जो है वो कहते हैं हम जीत गए हैं। और लास्ट में पता है आपको क्या होता है, लास्ट में लेफ्टिनेंट जनरल क्या करते हैं, कब कहते हैं गांधी जी कि हम सिविल डिसोबीडियंस जीत गए हैं, जब काफ़ी समय बीत जाता है उसके बाद जो लेफ्टिनेंट जनरल थे वो क्या करते हैं, गांधी जी को बताते हैं, आ, किसी के थ्रू बतवाते हैं कि भाई ये केस ड्रॉप हो चुका है, अब ये केस एंड, इस पर अब कार्रवाई नहीं करी जाएगी। तो उस दिन पे गांधी जी कहते हैं that civil disobedience India में पहली बार ट्रायम्फ हो गया है कि वो ब्रिटिशर्स जो मुझ पे केस चला रहे थे उन्होंने इस केस को ड्रॉप कर दिया, वो केस को आगे कंटिन्यू कर नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि उन्हें पता था कि अब फार्मर गांधी जी के सपोर्ट में है। तो first time civil disobedience triumph कब हुआ? जब लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि गांधी जी का केस ड्रॉप हो गया है। डन। आप चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो इस चैप्टर का जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है। तो गांधी जी जो है 25% एग्री करते हैं, रिफंड मांगते हैं जब गांधी जी, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं, Why did Gandhi ji agree to the planters offer of a 25% refund to the farmer? वो क्यों मान जाते हैं 25% के रिफंड को? 25% मतलब कि 100% जो उन्होंने रूटा था उनसे कॉन्ट्रैक्ट खारिज कराने के लिए, उसमें से गांधी जी कहते हैं 25% पैसे ब्रिटिशर्स वापस कर दें। खाली 25% पे गांधी जी क्यों मानते हैं? तो गांधी जी बताते हैं पैसों की वैल्यू नहीं थी यहाँ पे, यहाँ वैल्यू थी प्राइड की और डर की। पहले जो है फार्मर्स ब्रिटिशर्स को बहुत बड़ा मानते थे खुद से और सोचते थे कि ये उनके आगे बोल नहीं सकते हैं, डर के रहते थे। 25% पैसा वापस आने से क्या पता चला कि भाई ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स जो है अब उनसे जो है ऐसे धमका नहीं सकते हैं फार्मर्स को, फार्मर्स के पास अपने राइट्स है, अपना फ्रीडम है और वो इस तरीके से एक्सप्लॉइट नहीं हो सकते हैं। कुछ समय बाद होता भी ऐसे है कि पूरे के पूरे जो ये ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स थे वो अपना लैंड छोड़ के चले जाते हैं और सारा का सारा लैंड मिल भी जाता है फार्मर्स को, ठीक है। तो गांधी जी का 25% एक्सेप्ट करने का मतलब ये था कि यहाँ पे जीत हो गई थी फार्मर्स की। केस कौन जीते? फार्मर्स जीते, और इससे ये पता चला फार्मर्स के राइट्स और हक हैं अपने, ठीक है। चलो अब आएगा गाइज हमारा लास्ट क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
आपको याद होगा कि इंडिगो चैप्टर में हमने पढ़ा था दैट गांधी जी ने सिर्फ और सिर्फ चंपारण के पीजेंट्स की खाली केस में मदद नहीं करी थी, उन्होंने सोशल कल्चरल चेंजेस भी बहुत सारे करे थे। वहाँ कुछ दवाइयाँ बंटवाई थी, वहाँ स्कूल खुलवाए थे, वहाँ टॉयलेट्स बनवाने के लिए कहा था, वहाँ की लेडीज़ को कहा था कि इससे जो है क्लीनलीनेस रखना चाहिए, उनकी वाइफ से कहलवा के कि जो है अपने जो है कपड़े धोने चाहिए। बहुत कुछ उन्होंने सिखाया वहाँ पे लोगों को। तो इस पर क्वेश्चन डेफिनेटली आएगा आपके एग्जाम में और आएगा वो भी लॉन्ग वाला। तो यहाँ अगर तुम्हें रीड ना हो रहा हो बाई चांस तो मैं इसको पिन करूँगी कमेंट सेक्शन में और पिन कमेंट में और डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दैट ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। What steps were taken by Gandhi ji to solve the problems of socio cultural and backwardness in the village of Champaran. क्या गांधी जी ने हेल्प करी थी? तो गाइस गांधी जी ने स्कूल खुलवाया था, टीचर्स बुलवाए थे, ठीक है, अपनी वाइफ कस्तूरबा गांधी को बुलाया था, अपने बेटे को भी बुलाया था, ठीक है। साथ ही के साथ में तीन टाइप के मेडिसिन दे देते, कैस्टर ऑयल, किनीन और सल्फर का ऑइंटमेंट, और टॉयलेट्स बनवाए थे वहाँ पे। तो ऐसा कुछ उन्होंने करा कि भाई ठीक है केस तो सॉल्व हो गया, बट लोगों की जो आम ज़िंदगी थी, आम ज़िंदगियों को सुलझाने तक का उन्होंने काम करा था। तो विद this ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इंडिगो के कंप्लीट होते हैं। अब पढ़ते हैं पोएट्स एंड पैनकेक के most important Q and A. Okay, तो इंडिगो क्वेश्चन ये है कि गांधी जी जब पटना पहुंचते हैं वो तो एक बहुत रिनोन्ड व्यक्ति के घर पे जाते हैं राजकुमार शुक्ला के साथ, और वहां पे उन्हें कुएं में से पानी पीने नहीं दिया जाता। तो वो किसका घर था जल्दी बताओ इन द कमेंट सेक्शन, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे पोएट्स एंड पैनकेक चैप्टर से, जो मेरा आपके इंटायर बुक का अभी तो सबसे फेवरेट चैप्टर बन गया है। वैसे मेरा ट्वेल्थ इंग्लिश में फेवरेट चैप्टर था रैट ट्रैप, बट ये जब चैप्टर इंक्लूड हुआ और पिछले सालों से मैं ये चैप्टर को पढ़ रही हूँ और तुम्हें मज़ेदार अंदाज में पढ़ा रही हूँ, तब से ये चैप्टर मेरा फेवरेट चैप्टर हो गया पोएट्स एंड। अगर तुम्हें डिफिकल्ट लगता है तो जल्दी जाके मैंने पोएट्स एंड पैनकेक वीडियो पढ़ा रखी है, वहाँ से जाके पोएट्स पैनकेक को पढ़ो और ये तुम्हारा भी फेवरेट चैप्टर पढ़ेगा। जैसे आजकल हम लोग यूट्यूब पे पॉडकास्ट सुनते हैं ना, लोगों के किस्से सुनते हैं, उनके लाइफ के एक्सपीरियंस सुनते हैं, ये पॉडकास्ट से कम नहीं है कोई चैप्टर। एंड इसे सुन लिया तो बोर्ड एग्जाम में नंबर ही नंबर। तो चलो जाके वीडियो से चैप्टर को सुन लेना, बहुत इंटरेस्टिंग है। और जो है अब पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। Where was the makeup department of the Gemini studio situated? How did the makeup room of the Gemini studio look like? दो क्वेश्चन है एक में, कहाँ पे था मेकअप डिपार्टमेंट और कैसा दिखता था। तो मेकअप डिपार्टमेंट जेमिनाई स्टूडियो का था अपस्टेयर्स, यानी कि ऊपर वाली मंजिल पे था। किसकी? एक बिल्डिंग की, जिसको कहा जाता था कि वो रॉबर्ट क्लाइव का स्टेबल है। रॉबर्ट क्लाइव एक ब्रिटिशर था, उसके स्टेबल के ऊपर जो है वो जो है मेकअप डिपार्टमेंट था स्टूडियो का, जेमिनाई वालों का। A dozen other buildings are said to have been his resident. किसकी? रॉबर्ट क्लाइव की और भी बहुत बिल्डिंगें कहा जाता था कि उसकी है, उनमें से एक स्टेबल के ऊपर इनका मेकअप डिपार्टमेंट था। अब वो दिखता कैसे था? The makeup room had the look of a hair cutting salon, यानी कि सलून होती है ना, वो बार्बर शॉप होती है, बिल्कुल वैसा सा था। चेयर रखी हुई थी, लाइटें लगी हुई थी, मिरर्स थे बहुत सारे, और जितनी भी लाइटें वहाँ पे थी वो इनकैंडेसेंट लाइट थी, यानी कि ऐसी लाइट जो बहुत हीट एमिट करती है। जो बल्ब होते हैं ना बहुत तेज़ गर्मी वाले, पुराने ज़माने में बहुत चलते थे, अब तो L E D C F L का ज़माना है, सी एफ एल आई, फिर एल ई डी आ गई, जो बहुत तेज़ लाइट एमिट करने वाले बल्ब होते थे वो बल्ब जलते थे उस ज़माने में, इतनी गर्मी देते थे वो बल्ब, तो मेकअप करके इतना इतना मेकअप जो है मुंह पे लगा के जो एक्टर एक्ट्रेसेस तैयार होते थे, तो इतनी गर्मी भी हीट भी उन्हें उन इनकैंडेसेंट लाइट की झेलनी होती थी। तो इसलिए उन्होंने पूरा, तुम्हें आ गया ना दिमाग में, तभी तो कह रही हूँ बढ़िया चैप्टर है, विजुअल आते रहेंगे, पूरा एक वो स्टूडियो दिख गया होगा मेकअप वाला, बड़ी बड़ी लाइटें जल रही हैं, एक्ट्रेसेस तैयार हो रही हैं, एक्टर तैयार हो रहे हैं, तो ऐसा ही है ये चैप्टर। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम, ठीक है। Who was office boy and why was he disappointed with his job? तो ऑफिस बॉय एक आदमी था, नियरली फोर्टीज़ का था, बॉय नहीं था। जैसे स्टूडियोज़ में ऑफिस बॉय होते हैं सबकी जो है उनकी जो जॉब होती है, तो यहाँ पे जो ऑफिस बॉय था इसकी जॉब क्या थी कि ये अपना काम तो करता ही था, साथ में जब भी क्राउड की शूटिंग होनी होती थी, जब भी ऐसा कोई सीन होता था जिसमें बहुत सारे लोगों की जो, जो है ज़रूरत होती थी, तो तब ऑफिस बॉय को एक काम और थमा दिया जाता था कि ये एक बाल्टी के अंदर पैनकेक मिक्स करता था, यानी कि वो पूरा का पूरा फाउंडेशन, मेकअप, पाउडर जो भी होता था उसको मिक्स करता था एक बाल्टी के अंदर और ऐसे पोत दिया करता था सभी क्राउड के फेसेस पे, यानी कि जो भी क्राउड होगा उनका मेकअप करने की जिम्मेवारी इस ऑफिस बॉय की होती थी। अब इस ऑफिस बॉय की लाइफ का एक दुखड़ा था, वो ये था कि भाई ये आया था इंडस्ट्री में एक बहुत बड़ा एक्टर, एक बहुत बड़ा राइटर, एक बहुत बड़ा डायरेक्टर बनने के लिए, बट वो इसके सपने सच नहीं होते हैं। तो ये वो अपनी लाइफ की दुख भरी कहानियाँ बैठ बैठ के हमारे ऑथर को बताता रहता था और उनका पूरा दिन खराब करता रहता था। वो कहते थे कि काश हो जाए क्राउड की शूटिंग और ये जाए अपनी बाल्टी ले गए लोगों का मेकअप करने, ठीक है। चलो तो ये रीड कर लो आप लोग, ठीक है। Shubhu was a charitable and improvident man. तो शुभू जी का करेक्टर स्केच तो पढ़ ही लेना, करेक्टर स्केच भी पढ़ाऊंगी मैं आपको, शुभू जी कौन थे चैप्टर पढ़ो पता चल जाएगा। ये क्वेश्चन है कि भैया ये बताओ कि शुभू जी को चैरिटेबल, लोगों की मदद करने वाला मैन क्यों कहा अशोका मित्रन ने, दो रीजन बताओ। तो क्वेश्चन मैंने ऐसे भी इंक्लूड करे हैं जो डायरेक्ट एग्जाम में वो घुमा के पूछे जाते हैं। तो शुभू जी को उन्होंने चैरिटेबल और बहुत प्यारा इंसान इसलिए कहा क्योंकि उन्होंने खुद ही कहा that he had genuine love for anyone he came across. Shubhu ji सबको जो है प्यार करते थे। And his house was permanent resident for dozens of his near and far relation and acquaintances. ये इंग्लिश में पढ़ के बता रही हूँ क्योंकि मतलब इसका समझो, उनका जो घर था ना अड्डा बन गया था उनके रिश्तेदारों का, दूर के पास के या जान पहचान के लोगों का। वो वहाँ रहते थे, खाना भी खाते थे, सोते भी थे वहाँ पे। तो सुबह जी कभी पैसे नहीं गिनते थे यार मेरा इन पे इतना खर्चा हो रहा है, नहीं, तो सबकी मदद करके खुश होते थे। It seemed against Shubhu's nature, उनका नेचर ही नहीं था कि वो कॉन्शियस होके सोचें कि भाई मैं तो इतने लोगों को बेफालतू में खाना खिला रहा हूँ, मेरी जेब से पैसा खर्च हो रहा है, नहीं, इतने प्यारे इंसान थे शुभू जी, ठीक है। और इनसे चिढ़ता था ये office boy. What was the common perception of the staff for the author? Staff Gemini studio के जो काम कर लोग थे, जो वहाँ काम करते थे, ऑथर के लिए क्या सोचते थे? वो सोचते थे भाई ये तो कुछ करता ही नहीं आदमी, ये बैठा अपने ऑफिस में और पिक्चरें लगा काट रहा है न्यूज़पेपर में से और कर ही क्या रहा है। तो इन्हें लोगों की टेंडेंसी होती है, खुद करे तो बहुत काम कर रहे हैं, दूसरा करे तो कुछ नहीं कर रहा। तो ऑथर का हमारा काम क्या था, ये अपने वहाँ स्टूडियो में, ये अपने ऑफिस में बैठते थे, विंडो चार तरफ से विंडो वाला ऑफिस था, और अखबार में से ये फोटोज़ निकालते थे जो भी कोई न्यूज़ होती थी इनकी इंडस्ट्री की। तो कहते, सब कह रहे कोई आके मुझे कभी कोई काम कहता था, कभी कोई काम, ऑफिस बॉय तो बैठ के दुखड़े सुनाता था, सबको लगता था कि मेरा काम तो ना के बराबर है, कुछ है ही नहीं इसकी वैल्यू।
What do you find special about Ashokamitran's writing style? इनके राइटिंग स्टाइल में तुम्हें स्पेशल क्या लगा? तो ये मेरे से पूछा गया क्वेश्चन, तो मेरा फेवरेट चैप्टर ये क्यों बना? रीजन रीजन ये है कि इनका चैप्टर वो है जो ह्यूमर दिखाता है, लोगों की कमियां दिखा के। इन्होंने ना ह्यूमंस की काफ़ी काफ़ी कमियां दिखाई हैं कि इंसान में क्या कमी होती है, जैसे ऑफिस बॉय की कमी दिखाई, लोगों से चिढ़ता है, आगे एक्ट्रेस की दिखाई जो चिल्लाई एक बारी। तो भाई हमारे राइटर जो है उनका जो राइटिंग स्टाइल है वो बहुत ह्यूमरस है, बहुत हंसी मजाक में ये इंसानों की कमियों को इन्होंने दिखाया है। जो इंसानों में कमियां होती है ना उनके नेचर में, वो सब इन्होंने दिखाई है, वो भी बहुत ही अलग से स्टाइल में, तो इसलिए उनका राइटिंग स्टाइल बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, ठीक है। तो you can read the answer. अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अपने इस चैप्टर के। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, was the legal advisor different from the others in the story department? तो स्टोरी डिपार्टमेंट के अंदर में आते थे सुबूजी, और उसी स्टोरी डिपार्टमेंट में आता था एक लीगल एडवाइजर यानी कि एक लॉयर, बट उसको वो लोग कहते थे इलीगल एडवाइजर। तो वो लीगल एडवाइजर डिफरेंट क्यों था बाकी स्टोरी डिपार्टमेंट के लोगों से? तो legal advisor was a part of a story department, but वो डिफरेंट इसलिए था because he wore pant and tie, वो पैंट और टाई और कोट पहनता था, वेयर स्टोरी डिपार्टमेंट के बाकी सभी लोग खादी की धोती पहनते थे और कुर्ता पहनते थे, ठीक है। Thus the lawyer stood out from others at the Gemini studio as if he is a dispassionate man who did not take sides, ठीक है। तो इसलिए ऐसा लगता था कि ये एक ऐसा आदमी है, ये किसी की साइड नहीं लेता कि भाई सब ऐसे कपड़े पहने तो मैं भी ऐसे पहनूँ, अपनी करता था। Moreover he was logical man with no emotional attachment whatsoever, यानी कि लॉजिकल मैन भी था। जैसे कि उसका एक इंसिडेंट तुम्हें पता हो कि जब वो जो है एक्ट्रेस चिल्ला रही थी तो उसने रिकॉर्ड करा और उसको सुना दिया, उसने ये नहीं सोचा इसे बुरा लगेगा और उसे बुरा लगता भी है, वो करियर ही छोड़ देती है अपना। तो बहुत प्रैक्टिकल मैन था, किसी की फीलिंग्स की इतनी केयर नहीं करता था और वो जैसा उसको रहना था वो वैसा रहता था, ठीक है। चलो अगला question, did the people at Gemini studio have any particular political affiliations? तो ये मैंने यहाँ पे भी जो है लिख रखा है कि बताओ आप कि क्या उनकी पॉलिटिकल एफिलिएशंस थी, क्या पॉलिटिक्स से जुड़े हुए थे ये पोएट लोग, स्टोरी राइटर लोग? तो ज़्यादा तो नहीं थी, बस ये लोग गांधी जी को बहुत मानते थे, धोती पहनते थे खादी की, कुर्ता पहनते थे खादी का, और जो सबसे इंपॉर्टेंट इनकी पॉलिटिकल कनेक्शंस थे वो ये थे कि दे वर एवर्स, एवर्स मतलब खिलाफ थे ये लोग भी कहीं ना कहीं कम्युनिज्म के। कम्युनिज्म एक आइडियोलॉजी होती है जिसके बारे में मैंने आपको बताया, जहाँ पे स्टेट सब कुछ कंट्रोल करती है, स्टेट मतलब गवर्नमेंट और जनता जो होती है, प्राइवेट इंडिविजुअल के पास कुछ नहीं होता है उसमें। तो ये उस आइडियोलॉजी के खिलाफ थे वहाँ के लोग, जिस तरीके से बाकी जो है दुनिया में काफ़ी बार ये आइडियोलॉजी के खिलाफ लोग जा रहे थे, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये लोग कम्युनिज्म के खिलाफ थे, ठीक है। Next question, why was the moral rearmament army a welcome change at the Gemini studio? तो मॉरल रिआर्ममेंट आर्मी वाले कौन थे? फ्रैंक बुचमैन की मॉरल रिआर्ममेंट आर्मी, ये अमेरिकन थे, ठीक है। तो इन्होंने एक मूवमेंट चलाया था अपना कम्युनिज्म के खिलाफ, ठीक है। और मैंने तुम्हें अभी बताया कि जेमिनाई स्टूडियो के भी इनके बॉस भी और बहुत सारे लोग भी कम्युनिज्म के खिलाफ थे। तो ये मॉरल रिआर्ममेंट आर्मी वाले कम्युनिज्म के खिलाफ शोज़ करते थे, प्लेस करते थे, कहीं ना कहीं दिखाते थे अपनी स्टोरीज़ में, कम्युनिज्म के एंटी थे। तो ये लोगों को जो है आना होता था इंडिया, तो ये जो हमारे बॉस थे, इनके हमारे जो ऑथर के बॉस थे एस एस वासन जी, वो अपने स्टूडियो में इनको बुला लेते हैं। तो ये मॉरल रिआर्मेंट आर्मी वाले आते हैं यहाँ पे, हमारे यहाँ पे इंडिया में आते हैं, जेमिनी स्टूडियो में रुकते हैं, ठहरते हैं और बहुत सारे प्लेस करते हैं वहाँ पे, जेमिनी स्टूडियो में प्लेस करते हैं, बहुत सारे वहाँ की लोकल जनता उन्हें देखती है। तो उनके आने से जेमिनी स्टूडियो का माहौल ऑथर कहते हैं बहुत बदल जाता है। क्यों? क्योंकि हमें बड़ा मज़ा आता था, भाई अंग्रेज आए हैं, इनको हम देखते थे, इनका मेकअप करते थे, इनसे बातें करते थे, तो हमारे लिए बहुत एक अलग सा माहौल हो गया था जब ये लोग हमारे यहाँ पे आए। तो भाई बहुत पुराने ज़माने की बात है, नाइनटीन फोर्टीज़ फिफ्टीज़ की बात है, उस ज़माने में ये हमारे वाले जब आए थे तो वो कह रहे हैं हमारे को तो बड़ा मज़ा आता था इन लोगों के साथ में, ठीक है। बाद में इन्हें पता चलता है कि अच्छा ठीक है भाई, ये तो कम्युनिज्म के खिलाफ थे, हमारे यहाँ पे भी कम्युनिज्म के खिलाफ सोच चल रही है, इसलिए ये पॉलिटिकल कनेक्शन पे ये लोग यहाँ आए थे, ठीक है। Next question, why is the Englishman's visit respected, uh, referred to as unexplained mystery? Englishman कौन थे? तो एक पोएट आते हैं, तभी चैप्टर में हम पोएट एंड पैनकेक, एक पोएट आते हैं जेमिनी स्टूडियो में स्पीच देने के लिए। वो पोएट कौन थे? Stephen Spender. बट हमारे ऑथर को बहुत अपना जब वो रिटायर भी हो जाते हैं उसके बाद जाके पता चलता है कि भाई स्टीफन स्पेंडर असलियत में वहाँ क्यों आए थे। तो चलो रीड करते हैं। तो स्टीफन स्पेंडर थे, बट पोएट को बहुत समय बाद समझ में आता है वो क्यों आए थे, तो इसलिए मिस्ट्री थी। तो रीड कर लेते हैं। The Englishman visit to the Gemini studio is referred to as mystery because no one could decipher his identity, whether he was a poet or an editor. Besides, when he spoke, no one at the studio understood what he intended to say as his accent was beyond their comprehension. तो ये मैंने रीड इसलिए करा जिससे आप समझो। सबसे पहले तो जब उनको सुनने में आया कि कोई इंग्लिश पोएट आएगा तो उन्होंने बहुत बड़े बड़े पोएट्स का नाम सोचा, तो वो तो नहीं आ रहे थे। फिर उन्हें पता चला कि वो कोई एडिटर है, तब उन्हें पता चला अच्छा ये आने वाले हैं। जब वो फाइनली उनसे मिलते हैं, वो कौन से पोएट थे? स्टीफन स्पेंडर थे। वो स्पीच देने आते हैं। तो जब जो स्टीफन स्पेंडर ने जो स्पीच दी, वहाँ की जनता बिल्कुल उस स्पीच को समझ भी नहीं पाई। क्यों? कि उन्होंने क्या बोला है, because वो जो है जिस इंग्लिश एक्सेंट में बोल रहे थे वो वहाँ की जनता को, जेमिनी स्टूडियो के लोगों को, वहाँ के गाँव के लोगों को, वहाँ के शहर के लोग जो वहाँ सुनने आए थे उनकी स्पीच को कुछ पल्ले नहीं पड़ती है। इसलिए वो कहते हैं मुझे बहुत समय तक, मैंने इतने समय जेमिनी में काम करा, रिटायर हो, हो गया मैं, मुझे बहुत समय बाद समझ में आया कि अच्छा एक्चुअली में वो स्पीच में बोल क्या रहे थे, वो आए क्यों थे हमारे जेमिनी स्टूडियो, ठीक है। तो आते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पे जिससे ये मिस्ट्री उनकी लाइफ की रिवील हो जाती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does the god that failed refer to. तो पता है तुम्हें जब हमारे ऑथर जो है रिटायर हो जाते हैं तब जाके उन्हें समझ में आता है कि स्टीफन स्पेंडर वहाँ उस दिन स्पीच देने क्यों आए थे। कब क्या पता चलता है उन्हें मिस्ट्री कब रिवील होती है। एक दिन वो जो है अपना घूम रहे थे सड़क पे, तो उन्हें एक बुक में दिखती है, वो बुक सेल पे मिल रही होती है, तो वो उस बुक को खरीदते हैं। उस बुक का नाम था द गॉड दैट फेल्ड, और वो बुक का नाम द गॉड दैट फेल्ड इसलिए था क्योंकि उसमें छः एसेज थे बहुत नामी राइटर्स के। कौन कौन से राइटर थे, आप इन छः राइटर्स का नाम तुम्हें याद रखना पड़ेगा। एक बार कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो, मेरे को आएगा ये लिखने को। आंद्रे गीत, ठीक है, रिचर्ड राइट, ठीक है, ये ये आप नाम एक बार लर्न कर लो। और Stephen Spender, Louis Fischer, Louis Fischer guys इनकी तो आपने ये पढ़ा है चैप्टर इंडिगो वाला, तो ये बड़े बड़े दिग्गज राइटरों का एक्सपीरियंस था इस बुक के अंदर। उन्होंने छः एसओ में अपना एक्सपीरियंस बताया था कि कैसे उनको अपनी लाइफ में एक टाइम पे कम्युनिज्म अच्छा लगा था और फिर उन्हें कम्युनिज्म की कमियाँ पता चली तो इन्होंने कम्युनिज्म को लीव कर दिया, तो इसलिए इन्होंने जो है ये बुक लिखी थी। अब ये बुक को देख के ऑथर को समझ में आ गया, अच्छा ये जो हमारे यहाँ उस दिन इसलिए आए थे स्टीफन स्पेंडर कि ये भी कम्युनिज्म के खिलाफ, मॉरल एलिमेंट वाले भी कम्युनिज्म के खिलाफ थे, हमारे जेमिनी स्टूडियो में कम्युनिज्म के खिलाफ बातें चलती थी, तो शायद ये उस दिन स्पीच भी कम्युनिज्म के खिलाफ ही देने आए हो। तो रिटायरमेंट के बाद जाके इन्हें ये खुलासा इस रास्ते से पड़ता, तब जाके उठता है भाई साहब। तो विद दिस ये चैप्टर कंप्लीट, इसके क्वेश्चन कंप्लीट। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो तुम्हें इसका तो बहुत ही ईजी सा क्वेश्चन पूछूंगी, तुम्हें उस मेकअप के ब्रांड का नाम बताना है जो जेमिनी स्टूडियो में भयंकर तरीके से यूज़ किया जाता था एक्टर एक्ट्रेसेस का मेकअप करने के लिए। तो मेकअप के ब्रांड का नाम बताओ। ओके गाइस, तो अब पढ़ते हैं अगले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है द इंटरव्यू। तो इंटरव्यू चैप्टर में पता होगा तुम्हें कि इंटरव्यू पे व्यूज बताएं और फिर एक असली इंटरव्यू पढ़े उम्बर्टो एको का, ठीक है। तो चलो पहला क्वेश्चन है mention views of V S Naipaul and Lewis Carroll on interviews. तो वी एस नायपॉल कहते हैं कि अ, कुछ लोग जो है इंटरव्यू से वूंड हो जाते हैं, उनको चोट लग जाती है और अपना ही एक हिस्सा खो देते हैं। एक्सप्लेन में चैप्टर में कर चुकी हूँ ऐसा वो क्यों कहते हैं। On the other hand Lewis Carroll, the creator of the Alice in Wonderland, was said to have had horror of the interviews. तो उन्हें भूतों की फिल्म से भी ज़्यादा डर लगता था इंटरव्यू से, क्योंकि जो है उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं था इंटरव्यू देना, ना ही उन्होंने कभी इंटरव्यू देने को कहा तो और ना ही कभी इंटरव्यू जो है कभी उन्होंने किसी भी इंटरव्यू में पार्टिसिपेट करा। It was his horror of being lionised which made him repel. उन्हें डर लगता था कि लोग मेरे आसपास आए तो इसलिए वो कभी भी इंटरव्यू नहीं देते थे, ठीक है। Next question, who is Umberto Eco whom Mukut Padmanand interviewed? तो उम्बर्टो एको एक प्रोफेसर थे यूनिवर्सिटी में इटली की, ठीक है, who had acquired a formidable reputation as a scholar for his ideas on semiotics. तो गाइस इनको बहुत रेप्यूटेड एक स्कॉलर थे, प्रोफेसर थे ये, ये सेमियोटिक्स पे वर्क करते थे, यानी कि साइंस पे। साइन क्या होता है, जैसे तुम देखते हो मेल का एक साइन बनाते हैं हम, फीमेल का एक साइन बनाते हैं हम, ठीक है। बहुत सारे ऐसे वर्ड्स होते हैं, जैसे आजकल तो इमोजी चलते हैं ना, साइंस होते हैं, हर वर्ड से रिलेटेड कुछ साइन है, तो वो साइन पे ये काम करते थे, ठीक है। और बाद में इन्होंने जो है बहुत सारी नॉवेल्स लिखनी शुरू कर दी, तो ये बहुत फेमस है। How does the novel The Name of the Rose bring Umberto Eco a superstardom? तो उम्बर्टो एको ने एक नॉवल लिखी जिसका नाम था the name of the rose, और इससे ये बहुत ट्रेंड हो गई, ये बहुत, जैसे आजकल तुम वायरल कहते हो, ये बहुत बिकी, बहुत मशहूर हुई ये नॉवल, ठीक है। इसकी मोर देन 10 मिलियन कॉपीज बिकी। ये जो थी बहुत सा-, अ, बढ़िया नॉवल मानी गई, इससे वो बहुत ज़्यादा फेमस होते हैं उम्बर्टो एको, ठीक है।
अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं हम। What is the belief that जो है some primitive cultures think about being photographed. Photograph खींचने को लेकर कुछ प्रिमिटिव बिलीफ है आपके जो चैप्टर में बताई गई है वो बताओ। तो some primitive culture belief that getting oneself photographed would rob them of their souls. तो पता है बुक में आपको ये बताया गया कि कुछ ऐसे प्रिमिटिव बिलीव्स है कुछ कल्चर्स की जो कहते हैं कि फ़ोटो खींच लेने से इंसान की रूह उससे जो है छिन जाती है। फ़ोटो खींचना मतलब ऐसा है जैसे किसी की फ़ोटो अगर आपने किसी की खींच ली तो उसकी रूह जो आत्मा होती है आपने वो उससे छीन ली है। Why do most celebrity writers despise being interview? अब बताओ तुम कि क्यों ऐसा है कि बहुत सारे सेलिब्रिटी राइटर्स को इंटरव्यू पसंद नहीं है। तो आपको इसमें पूरा इंटरव्यू चैप्टर की काइंड ऑफ समरी देनी है कि क्यों किसको पसंद नहीं है। तो किसी को लगता है कि उनकी लाइफ का कुछ पार्ट छिन जाता है, किसी को डर लगता है इंटरव्यू देने से, किसी को ऐसा लगता है इंटरव्यू जो है एक क्राइम जैसा है, तो किसी को ऐसा लगता है इंटरव्यू देना एक हॉरर है। तो ये आपको पूरा इसमें एक्सप्लेन करना होगा, सबका पॉइंट ऑफ व्यू लिख देना, आंसर बन गया इसका, ठीक है। How does Eco find time to write so much? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर का जो उम्बर्टो एको ने इंटरेस्ट एक्सेस के बारे में बताया था। तो एको जी को, उम्बर्टो एको जी को इतना टाइम कैसे मिलता था? हम तो कहते हैं हम बहुत बिजी हैं, हम बहुत बिजी हैं, पढ़ाई तक का टाइम नहीं मिलता। उम्बर्टो एको को कॉलेज भी जाते थे, बच्चों को भी पढ़ाते थे, लिटरेरी बुक्स भी लिख लेते थे, स्कूल वो जो अपने कॉलेज की बुक्स होती थी वो भी लिख लेते थे, बच्चों को भी पढ़ा लेते थे, बुक क्लब भी जाते थे, बहुत कुछ करते थे। ये सब कैसे कर पाते थे वो? तो वो बताते हैं, whenever Eco has few moments to spare in between two different task, instead of wasting them he uses the time to write. तो वो बताते हैं कि जब भी कोई ऐसा टाइम होता था, दो टाइम, दो कामों के बीच में, दो टास्क के बीच में जो बचा हुआ टाइम था, जैसे स्कूल, तो मैं बताऊँ स्कूल जाना है, स्कूल जाने से बस आने तक का जो टाइम है कि भैया स्कूल के लिए रेडी होके बैठे हो, बस आने में टाइम है, वैन आने में टाइम है, तो उस बीच का जो टाइम है, या ट्यूशन के लिए तैयार हो गया, ट्यूशन शुरू होने में भी बीस पच्चीस मिनट है, तो उस बीच का जो टाइम है उसको टाइम को यूटिलाइज जो है हमारे उम्बर्टो एको करते थे। जैसे उन पे जब भी कोई दो टास्क के बीच का खाली टाइम होता था तो उसमें वो राइटिंग कर लिया करते थे। Eco explain that this was just like the universe has empty spaces. वो कहते हैं यूनिवर्स में जैसे बहुत सारी एम्प्टी स्पेसेस है, हमारी लाइफ में भी होती है, और अगर हम उन एम्प्टी स्पेसेस को फिल कर दें तो हमारी लाइफ में हम बहुत कुछ चीज़ें एक समय पे कर सकते हैं, ठीक है। तो उन्होंने बताया कि जैसे, अ, क-, उनके लिए जब भी कोई वेट कर, जैसे वो वेट कर रहे थे कि वो आएंगे एलिवेटर से चढ़ के जो है, अ, इंटरव्यूअर उनका इंटरव्यू लेने के लिए, तो उतने समय में उन्होंने एक आर्टिकल लिख लिया था, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। What do you understand by the expression thumb prints on wind pipe? तो ये सॉल बेलो ने कहा था कि इंटरव्यू देना उन्हें ऐसा लगता है thumb prints on wind pipe, thumb prints मतलब ऐसे थंब का प्रिंट देना, विंड पाइप मतलब सांस की नली। तो उन्हें ऐसा लगता था किसी ने उनको सांस नहीं ले पाने, ऐसा किसी ने जकड़ लिया उनको इंटरव्यू के समय पे, तो उनको बहुत अनकंफर्टेबल फील होता था ड्यूरिंग the interview, ठीक है। ओके, अब लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का, क्योंकि बहुत सारा हमने इसमें पढ़ा कि कुछ कुछ सेलिब्रिटी इंटरव्यू जो है राइटर्स को इंटरव्यू पसंद नहीं है। क्या तुम्हें लगता है उम्बर्टो एको को इंटरव्यू अच्छा लगा होगा देखकर? तो do you think Umberto Eco likes being interviewed, give reason for your opinion. तो येस, उम्बर्टो एको को तो बहुत अच्छा लगा इंटरव्यू देखिए, उन्होंने लाइफ की बहुत सारी बातें शेयर करी, जैसे उन्होंने ये भी बताया कि मैं कौन से टीवी के शोज़ देखता हूँ, मैं कैसे लाइफ में इतनी सारी चीज़ों को मैनेज करता हूँ। तो he was happy while giving the interview to the Mukund Padmanand, ठीक है। तो yes, Umberto Eco in all possibilities like being interviewed, he readily answers every question asked by Mukund Padmanand in an energetic and lively manner. बहुत बढ़िया से उन्होंने आंसर करा और he does not seem apprehensive about sharing his secrets. उन्होंने अपने सीक्रेट के मैं कैसे टाइम बचाता हूँ उसको भी उन्होंने ये नहीं सोचा कि मैं लोगों के साथ शेयर करूँ, ही शेयर्ड एवरीथिंग, ठीक है। तो there is no indication through the interview, interview पढ़ के हमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगा कि उन्हें इंटरव्यू देते हुए अच्छा नहीं लग रहा होगा। डन। तो विद दिस ये भी चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट। अब पढ़ते हैं लास्ट चैप्टर और ये है आपका फ्लेमिंगो बुक का बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर जहां से बोर्ड्स में क्वेश्चन आने वाले हैं, गोइंग प्लेसेस क्लास ट्वेल्थ। तो चलो पढ़ते हैं सोफी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है what were the future plans of Sophie बच्ची जो थी हमारी प्यारी सी, उसका क्या फ्यूचर प्लान्स थे। तो सोफी एक दुनिया में रहती थी, ख्वाबों की दुनिया में। She aspire to have a boutique, उसका मन था उसका बुटीक खुले स्कूल ख़त्म होने के बाद, और वो अपनी फ्रेंड जैनजी को बताती है कि उसके लिए पैसे बचाएगी, मैनेजर की तरह वर्क करेगी। और एक और उसका आइडिया था जो उसने अपने दिमाग में बनाया था कि भाई मैं एक एक्ट्रेस भी बन जाऊंगी, एक्ट्रेस में बहुत पैसा होता है तो अपने पैसों से फिर एक बुटीक भी खोल लूँगी, और बहुत कुछ सोचती थी सोफी। चलो अगला question, why is Sophie attracted to Danny Casey? तो डैनी कैसी एक यंग सक्सेसफुल फुटबॉल प्लेयर है from Ireland. He is quite handsome, handsome भी है, which adds to his popularity among his fans. Handsome है तो और उनके फैंस है, और स्पेशली यंग गर्ल्स सोफी जैसी बहुत डैनी कैसी की फ़ैन है। सोफी उनकी बहुत अट्रैक्ट है उनकी तरफ, और जो है उसकी फैमिली भी उसकी बहुत बड़ी फ़ैन है, फुटबॉल मैचेस देखने जाते रहते हैं, तो इसलिए कैसी उसके लिए एक हीरो टाइप का है एंड वो उसको बहुत प्यार करती है, वो उससे मिलना चाहती है, उसको एक तरीके से हीरो वर्शिप करती है वो। How are Jansie and Sophie different from each other? Important mark कर लो इसको, क्वेश्चन यहाँ से कुछ ना कुछ आना ज़रूरी है क्योंकि दोनों बच्चियाँ बिल्कुल डिफरेंट थी एक दूसरे से। तो Jansie and Sophie are contrasting characters बिल्कुल टुवर्ड्स their life. Jansie बहुत प्रैक्टिकल है, ज़मीन पे पैर हैं उसके, रियलिटी पता है, वहीं सोफी इमेजिनरी दुनिया में रहती है। जैनजी का नेचर ऐसा, उसने अपने ट्रूथ को एक्सेप्ट कर लिया है और उसे पता है मुझे बिस्किट फैक्ट्री में स्कूल खत्म होने के बाद जाके काम करना है। On the other hand Sophie इस रियलिटी को मानना नहीं चाह रही और सोच रही है कि मेरा बुटीक खुल जाए, ये हो जाए, वो हो जाए और मैं एक बड़े से फुटबॉलर से मिलूँ, वो मेरा बॉयफ्रेंड बन जाए, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। तो चलो ये हो गया इनका डिफरेंस। अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, how is the title going places most appropriate? तो बताओ ये टाइटल गोइंग प्लेसेस अप्रोप्रिएट क्यों है इस चैप्टर? तो भैया बहुत सही है क्योंकि ये सोफी मैडम अपने दिमाग में ही बहुत जगह घूमती रहती है, इसलिए the title is appropriate as Sophie जो प्रोटैगनिस्ट है, टीनेजर है, वो फैंटेसाइज करती है बहुत कुछ, अपने दिमाग में ही बहुत स्टोरियाँ बना के इधर उधर वो घूमती रहती है, ठीक है। तो इसलिए ये चैप्टर बिल्कुल ठीक है। एंड वो ये भी सोच लेती है अपने दिमाग में कि भैया जियोफ मेरा भाई क्या क्या करता होगा अपनी लाइफ में, मैं डैनी कैसी से मिलूंगी, तो बहुत कुछ उसके ड्रीम वर्ल्ड में चल रहा है, तो इसलिए क्लियरली गोइंग प्लेसेस उसके दिमाग में होता है। तो ये टाइटल बिल्कुल ठीक है, ये आप रीड कर लो, इसी तरीके से आंसर को फॉर्म करना, ठीक है। Which was the only occasion when Sophie got to see Danny Casey in person. तो ओनली ओकेजन कब है जब वो सोफी डैनी कैसी को देखती है, तो वो तभी होता है जब वो मैच देखने जाती है और सारी स्पेक्टेटर्स की तरह, सारी ऑडियंस की तरह वो भी देखती है, ठीक है। बट उसकी पावर ऑफ इमेजिनेशन ऐसी है कि वो स्टोरियाँ बनाती रहती है कि मैं यहाँ मिली, मैं वहाँ मिली, ठीक है। तो चलो, what thoughts came to Sophie's mind as she sat by the canal. तो वो केनाल के पास बैठी होती है, एक बेंच के ऊपर बैठ जाती है वो, तो उसके दिमाग में क्या बातें आती है। तो उस समय सोफी को रियलाइज होता है कि भाई डैनी कैसी तो आएगा नहीं, वो बिल्कुल नहीं आएगा। और उसे याद आते हैं अपने भाई की बात है कि हाँ मेरे भाई ने मुझे कहा था कि डैनी कैसी कभी नहीं आएगा, ठीक है। और फिर उसको ऐसा लगता है कि अब मैं भाई को जाके बताऊंगी कि डैनी कैसी मिलने नहीं आया तो वो डिसअपॉइंट होगा, और उसे बुरा लगता है ये सोच के कि वो कभी भी अपनी फैमिली को नहीं बता पाएगी कि भाई वो गलत है, क्योंकि ऑब्वियसली उसकी फैमिली वाले सही थे, वो सब झूठ ही बोल रही थी, मनगढ़ंत कहानी थी। तो कहीं ना कहीं वो सेल्फ डाउट कर रही है और फिर रियलिटी से भाग के दोबारा उसी जो है दुनिया में चली जाती है। उसे पता नहीं आएगा डैनी कैसी, घर वालों को मैंने झूठ बोला है, बट फिर भी कहती है कि उन्हें सोचना है तो सोचने दो, मैं तो ऐसा नहीं सोचूंगी। डन। लास्ट क्वेश्चन है, this is a long question. Sophie was a dreamer, the lesson going places remind us that mere dreams will not help us to accomplish anything. तो देखो सोफी सोचे बुटीक खोलूंगी, फैशन डिजाइन, कोई गलत नहीं है भैया, इमेजिन करना अपनी लाइफ के लिए अच्छी चीज़ है, कोई गलत बात थोड़ी, बहुत सही है। बट सिर्फ सोचना और सो, ये सोच के सोचिए मेरा एक बहुत बड़ा फुटबॉलर मेरे फ्रेंड बन गए हैं, ये सोचना सिर्फ आपके ड्रीम को अकम्प्लिश नहीं करेगा, आपको सॉलिड प्रूफ एक्शन प्लान लगाना पड़ेगा अपनी लाइफ में। तो आपको ये बताना है कि क्या सिर्फ सोफी के सोचने से सब कुछ सही हो जाएगा, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। What qualities do you think would help Sophie to realise her dreams? ऐसी कौन सी क्वालिटी सोफी के अंदर होनी चाहिए जिससे वो अपनी ड्रीम, चाहे वो बुटीक खोलना हो, चाहे वो मैनेजर बनना हो, चाहे वो एक्ट्रेस बनना हो, सच हो सकती हैं। तो कौन कौन सी क्वालिटीज़ है? तो भैया क्वालिटी होनी चाहिए हार्ड। अब खुद सोचो, कॉमन सेंस की बात है, क्या क्वालिटी होनी चाहिए अपने ड्रीम को अचीव? भाई हार्ड वर्क होना चाहिए, परसिवियरेंस होनी चाहिए, अपना गोल अकम्प्लिश करने के लिए विल होनी चाहिए, मेहनत करनी आनी चाहिए। बस ये सब लिख के अपना आंसर बता देना। डिफिकल्ट कंडीशन आए तो उनको भी ओवरकम करने के अलग अलग रास्ते निकालने चाहिए। इस तरीके से अगर वो डैनी कैसी को इमेजिन करके फैंटेसाइज करती रहेगी तो थोड़ी सब कुछ हो जाएगा। तो इसलिए रियलिटी को एक्सेप्ट करके उसको जो है हार्डवर्क करना चाहिए और ये सब बातें करके आप अपना आंसर फॉर्म कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो हमारा सीधा सीबीएसई का आंसर गिवन है प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में से, आप थोड़ा इजी आंसर बना के लिखना और बाकी इसमें मैं आपकी हेल्प भी करूंगी। तो विद this ये हो गए हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कंप्लीट हमारी इंटायर फ्लेमिंगो बुक के भी। तो गोइंग प्लेसेस तक हमने पढ़ लिया, मतलब ईच एंड एवरी चैप्टर के कंप्लीट हो चुके हैं। तो विद this मैं चलती हूँ गाइस। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये, ये ऐसे हैं कि एग्जाम में आपको कहीं ना कहीं ज़रूर जो है ये दिखेंगे, मदद करेंगे आपकी, ठीक है।
एक अलग सीरीज़ भी आएगी हमारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, जहाँ पे मैं आपको ये सभी चैप्टर्स के थोड़े और ज़्यादा क्वेश्चंस कराऊंगी। यहाँ तो टू द पॉइंट है, हाँ भाई ये तो पक्के वाले पढ़ लो, ठीक है। कुछ और भी करेंगे हम, प्रैक्टिस करते रहेंगे जब तक हमारे एग्जाम आते रहेंगे। तो चलो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे हम विस्तास के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऐसे ही पढ़ने वाले हैं। So let's meet in the next video, so stay tuned for the next video. अगर फ्लेमिंगो बुक के चैप्टर्स नहीं पढ़े हैं तो जल्दी डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में या पिन कमेंट के लिंक से जाके चैप्टर्स को पढ़ लो अच्छे से, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।